हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसी चल रही है पढ़ाई लिखाई? सब बढ़िया? हाँ भाई, तो भैया मजाक मजाक करते करते दूसरा चैप्टर एंड हो चुका है, तीसरे चैप्टर में आ चुके हैं और तीसरे चैप्टर का भी आज कल ये भी चैप्टर एंड हो जाएगा, एटॉमिक स्ट्रक्चर भी। इसी को बोलते हैं क्रैश कोर्स। हम कि सर चीज़ें जानना है, सीखना है, अप्लाई करना है, डीपी करनी है, सॉल्व करनी है, फिनिश करना है। आगे बढ़ते चलिए, बढ़ते चलिए, क्योंकि क्वेश्चंस ही क्वेश्चंस मिलते चले जाएंगे आपको। तो कोशिश करेंगे जितना हो सकता है एटॉमिक स्ट्रक्चर के अंदर। आज हम लोग देखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट, लास्ट कल की क्लास की थ्योरी में क्या था, थ्योरी ही थ्योरी थी, बहुत ज़्यादा थ्योरी हो गई थी, लेकिन वो इंपॉर्टेंट थी। क्यों? क्योंकि भैया आज के टाइम पे discovery of sub atomic particles important है, कहीं से भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, किसी भी तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो देख लीजिएगा, discovery of sub atomic particles आपको आना चाहिए। दूसरा सर, हम लोगों ने alpha rays, beta rays, gamma rays ये सब कुछ किया, रदरफोर्ड मॉडल किया, रदरफोर्ड का मॉडल का कंक्लूजन किया, मोजले एक्सपेरिमेंट किया, एक्सरे कैसे जनरेट होता है, कैथोड रे हेवी मेटल्स टकराता है तो एक्सरे जनरेट होता है, cathode ray independent of gas होता है, anode ray depends on the gas. ये सारी बातें हमने लास्ट क्लास में फिनिश की थी। अल्फा बीटा गामा ये रेज पढ़ लिया था, फिर हमने एक्सरे भी पढ़ लिया था, फिर हमने ये भी देख लिया था कि थॉम्सन मॉडल की अच्छी बात क्या है, सर रदरफोर्ड मॉडल की बुरी बात क्या है, रदरफोर्ड मॉडल फेल कैसे हुआ, ये सारी कहानी हम लोगों ने लास्ट क्लास में फिनिश की थी एटॉमिक स्ट्रक्चर में। इवन हमने लास्ट क्लास में सॉल्यूशन का वेंट फैक्टर भी किया था, वेंट फैक्टर हमने कर लिया था सॉल्यूशन चैप्टर का, तो वो सारी चीज़ें भी हम लोग करके बैठे हुए हैं। अब हमें क्या करना है तो ध्यान से देखिएगा। अब हम लोग यहाँ पर फाइनली अल्टीमेट क्रैश कोर्स में एटॉमिक स्ट्रक्चर में अभी क्या करने वाले हैं, तो आज का जो टॉपिक है वो बहुत बेसिक से स्टार्ट होगा। आज का टॉपिक ऑब्वियस से बहुत बेसिक से स्टार्ट होगा, लेकिन ये पता है कि जब तक एंड करेंगे तब तक बहुत अच्छे लेवल पे पहुंच जाएगा। तो साथ में बने रहिएगा, कॉन्सेंट्रेशन लेवल एकदम बना के रखिएगा, नज़रें स्क्रीन पे रखिएगा और मतलब कॉपी पे साइड में पेपर्स पे प्रैक्टिस करते रहिएगा, क्योंकि कहीं भी कभी भी झटका लग सकता है, ठीक है ना। तो सीट बेल्ट बांध लीजिए क्योंकि तूफान आने वाला है। क्या होने वाला है देखिए, सबसे पहले बेसिक बात करेंगे तो भैया सबसे पहले एक बेसिक मैथ्स का या फिजिक्स का क्वेश्चन पूछ देता हूं। अगर कोई वेव होता है तो वेव के केस में अगर देखेंगे तो वेव के केस में हम लोग क्या बोलते हैं, ये देख लो। वेव के केस में दो तीन चीजें मैं डिफाइन कर देता हूं। अगर वेव कहीं बनता है तो वेव के केस में यही चीजें डिफाइन होती हैं। ये क्या है, ध्यान से देखिएगा सर, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अगर मैं इसको बोलूं ये क्या कहलाता है, ये एम्पलीट्यूड कहलाता है। ये क्या कहलाता है, एम्पलीट्यूड कहलाता है। ये जो हाइट है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड कहते हैं। ये जो हाइट है इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, एम्पलीट्यूड। सर ये जो टॉप पॉइंट है इसको हम लोग, टॉप पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, क्रस्ट। नीचे वाले पॉइंट को क्या बोलते हैं, ट्रफ। आप लोग फिजिक्स के वेव मोशन में ही पढ़ते हो, यहां से लेकर यहां तक के डिस्टेंस को क्या बोला जाता है, वेवलेंथ। सर वेवलेंथ क्या है, सर वेवलेंथ क्या होता है, कोई भी वेव हो तो ध्यान सुनिएगा, वेवलेंथ मतलब एक वेव का लेंथ। सर एक क्रस्ट से कंजिक्यूटिव क्रस्ट या कंजिक्यूटिव ट्रफ के बीच का डिस्टेंस को क्या बोल देते हैं? वेवलेंथ। लेंथ है तो यूनिट क्या होगा? जनरली यूनिट सर एंगस्ट्रॉम होता है या फिर नैनोमीटर में दिया जाता है। जनरली वेवलेंथ आपको ऐसा मिल जाएगा। जो लेंथ का यूनिट होता है वही बहुत छोटी होगी ऑब्वियस, इसीलिए वेवलेंथ एंगस्ट्रॉम या नैनोमीटर में बात की जाती है। फिर अगर बात करते हैं वेवलेंथ के बाद, अगर वेवलेंथ के बाद अगर हम बात करें तो सर हमें यहाँ पर दो चीज़ें मिलती हैं। एक होती है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी को हम लोग बोलते हैं, कोई भी वेव है तो उसकी फ्रीक्वेंसी होती है जिसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं न्यू से। इसका यूनिट देखोगे तो इसका यूनिट होता है, इसका यूनिट होता है पर सेकेंड, या फिर इसी को हम लोग बोल देते हैं हर्ट्ज। इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं? पर सेकेंड, या फिर इसी को क्या बोल देते हैं? हर्ट्ज बोल देते हैं। तो वेवलेंथ ऐसे, फ्रीक्वेंसी ऐसे। सर फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ को रिलेट करेंगे, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ को रिलेट करेंगे। चलो पहले इससे देखते हैं। टाइम पीरियड, फ्रीक्वेंसी क्या होती है कि एक सेकंड में आप कितनी बार, जैसे कहीं लिखा हुआ है 50 हर्ट्ज, जैसे हमारे यहाँ इंडिया में इलेक्ट्रिसिटी 50 हर्ट्ज की आती है तो 50 बार ये स्विच ऑन, मतलब जो लाइट है, बल्ब है, वो 50 बार स्विच ऑन ऑफ कर रहा है, बार बार ऑन ऑफ हो रहा है, 50 बार हो रहा है। टाइम पीरियड क्या है सर? टाइम पीरियड ये रहा टी। टाइम पीरियड क्या है? टी है। सर टाइम पीरियड क्या है? टी है। टाइम पीरियड टी, ये क्या बताता है? टाइम पीरियड क्या बताता है? तो सर टाइम पीरियड क्या होता है? Inversely proportional to one upon frequency, inversely proportional to frequency. ध्यान से देखिएगा, एक होता है वेव नंबर। वेव नंबर क्या है कि एक लेंथ में एक यूनिट सेंटीमीटर या एक सेंटीमीटर या एक मीटर के अंदर सर वेव नंबर निकालना है तो wave number is nothing one upon lambda, one upon lambda. Frequency का इन्वर्स करोगे टाइम पीरियड आएगा, वेवलेंथ का इन्वर्स करोगे वेव नंबर आएगा कि एक सेंटीमीटर में। इसका मतलब होता है एक लेंथ कितनी है, एक वेव की लेंथ कितनी है, ये होता है कि एक मीटर या एक सेंटीमीटर में कितने वेव्स हैं वो बताएगा वेव नंबर। सर देख लीजिए इसको lambda nu T nu bar पक्का, ये देख लो। अगर मैं पूछूँ वेलोसिटी ऑफ एनी वेव, अगर कोई वेलोसिटी ऑफ वेव की बात करे तो वेलोसिटी जो होती है वो कुछ नहीं, किसके इक्वल होती है? फ्रीक्वेंसी इनटू, कोई भी वेव होगा तो फ्रीक्वेंसी इनटू क्या हो जाएगा? वेवलेंथ। क्या हो जाएगा? फ्रीक्वेंसी इनटू वेवलेंथ। अगर किसी भी वेव का स्पीड निकालने जाते हो तो वेलोसिटी जो होगी वो क्या होगी? Nu into lambda, nu into lambda. ये कुछ जनरल बेसिक फीचर्स हैं वेव के। ये एम्पलीट्यूड होता है सर, ये, ये क्या है? ट्रफ पॉइंट है, ये ट्रफ है, ये क्या है? क्रेस्ट है, ठीक है, ये ट्रफ है, ये क्रेस्ट है। बेसिक वेव का ये पता होना चाहिए, वेवलेंथ क्या होता है, फ्रीक्वेंसी किसको बोलते हैं, टाइम पीरियड किसको बोलते हैं, वेव नंबर क्या होता है, वेलोसिटी क्या होती है, ये चीजें हम लोग बेसिक जानते हैं।
अब ये मैंने क्यों पढ़ाया, फिजिक्स का चीज़ मैं यहाँ क्यों पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि अब जो हम पढ़ने वाले हैं वो वेव के नेचर के बारे में बात करने वाले हैं। एक्चुअली हुआ क्या, थॉम्सन मॉडल के बाद ब्रेक आया। ब्रेक किस चीज़ का आया, एक्सरे का आया, अल्फा रेज का आया, बीटा रेज का आया, गामा रेज का आया। फिर कौन आया, रदरफोर्ड मॉडल आया। रदरफोर्ड मॉडल जैसी बीता सर डायरेक्ट बोर्स नहीं आया। बोर्स के आने से पहले, बोर्स के आने से पहले रदरफोर्ड मॉडल के बाद जो बोर्स आया उसके आने से पहले क्या था, तो सर वहां पर हम लोगों ने ये देखा था कि अगर मैं बात करूं रदरफोर्ड के आने के बाद, तो रदरफोर्ड, सॉरी रदरफोर्ड के जाने के बाद बोर्स डायरेक्ट नहीं आया, बीच में कौन आया, Planck's quantum theory, electromagnetic radiation, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, ये सब चीज़ें आई। तो उसके बाद बोर्स ने अपना एक बोलता ना कि अपना नेचर एक जब डेवलप किया, वो चीज़ें देखने की कोशिश करी। ध्यान से देखते इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन किसको बोलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स किसको बोलते हैं, एक बेसिक वेव का ओवरऑल बेसिक चीज़ें बताई हैं मैंने। अब देखो wave nature of electromagnetic radiation, electromagnetic radiation या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आप ऑलरेडी फिजिक्स में एक चैप्टर के फॉर्म में पढ़ते हो, उसी को थोड़ा एक बार रिवाइज कर लेते हैं। एक्चुअली देखो याद करो, मैक्सवेल वही था जिसने किसने किसको उंगली करी थी, रदरफोर्ड को उंगली करी थी। मैक्सवेल ने क्या बोला है कि कोई भी अगर इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल मूव करता है अंडर एक्सेलरेशन, कोई भी इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल अगर मूव करता है अंडर एक्सेलरेशन, तो ऑल्टरनेट एक्सिस पे इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होते हैं। मतलब कोई चार्ज पार्टिकल अगर मूव करेगा तो उसके अल्टरनेट परपेंडिकुलरली इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होंगे, या फिर अपोजिट भी सोच सकते हो कि अल्टरनेट इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड लगा रखे हैं, परपेंडिकुलरली इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड लगा रखे हैं, तो उसके डायरेक्शन में ही उसके परपेंडिकुलर क्या मूव करेगा सर, वेव मूव करेगा। कौन सा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स मूव करेंगे। इन्हीं वेव को हम लोग क्या बोल देते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बोल देते हैं। इन वेव्स के साथ कुछ अच्छी बातें भी हैं, इन वेव्स के साथ कुछ अच्छी बातें भी हैं। पता है क्या इन वेव्स के साथ अच्छी बात क्या है कि सर ये ना, ये सर आराम से ट्रांसमिट हो जाती हैं। इनकी जो लाइट स्पीड होती है, स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होती है, इनको किसी मीडियम की ज़रूरत नहीं होती और इनका सर कोई भी, कोई भी डेविएशन नहीं होता, कोई भी डेविएशन नहीं होता, इनके पास कोई भी इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में डेविएशन नहीं होता। मतलब ये हमेशा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, ईएम वेव्स जो बोलते हैं, ईएम वेव्स का जो ट्रैवलिंग है या डायरेक्शन है, डायरेक्शन ऑफ ईएम वेव जो होगा, डायरेक्शन ऑफ ईएम वेव जो होगा सर ये क्या करता है, direction of EM wave perpendicular to electric field, perpendicular to electric field, perpendicular to electric field and perpendicular to magnetic field, perpendicular to electric field and perpendicular to magnetic field, perpendicular to electric field and perpendicular to magnetic field, perpendicular to electric field and perpendicular to magnetic field. पक्का ये एक दूसरे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जो होती हैं, वेव्स होती हैं, ये एक दूसरे के डायरेक्शन जो बात करें डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, तो परपेंडिकुलर होती है, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर चलती है। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है, मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स कहाँ होंगी, इस डायरेक्शन में होंगी। ये इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया, इधर मैग्नेटिक फील्ड हो गया, एक दूसरे के परपेंडिकुलर रहेंगे।
एक दूसरे के परपेंडिकुलर रहेंगे। इनकी स्पीड किसके इक्वल है? लाइट की स्पीड के बराबर। अब यहाँ से देखना, स्पीड ऑफ लाइट, सर एक बात बताओ, अभी पढ़ा था कि कोई भी वेव है उसकी वेलोसिटी क्या लिखते हैं? फ्रीक्वेंसी इंटू लेमडा लिखते हैं। सर स्पीड ऑफ लाइट को हम लोग इसको सर कॉमन सेंस में यहाँ पर क्या लिखते हैं? सी से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं? सी से। तो sir for EM waves, for EM waves ध्यान से देखिएगा, फॉर ईएम वेव्स, इस पे बहुत छोटा सा न्यूमेरिकल बनता है लेकिन क्वेश्चन आया हुआ है। सर ईएम वेव्स वेलोसिटी क्या हो जाएगी? C, and C is equals to nu into lambda. Sir C क्या है? कांस्टेंट है, ये चेंज हो नहीं सकता स्पीड ऑफ लाइट। तो मतलब फ्रीक्वेंसी यहाँ से मैं बोल सकता हूँ कि फ्रीक्वेंसी जो होगा वो सी बाई लेमडा होगा, या फिर लेमडा जो होगा वो सी बाई क्या हो जाएगी? फ्रीक्वेंसी हो जाएगी। फ्रीक्वेंसी जो होगा वो सी बाई लेमडा, या लेमडा जो होगा वो सी बाई क्या हो जाएगा? न्यू हो जाएगा। सी बाई क्या हो जाएगा? न्यू हो जाएगा। लेमडा जो होगा वो सी बाई न्यू होगा। और यहाँ से आप क्या कर सकते हो, ये चीजें चेक कर सकते हो पक्का। तो फ्रीक्वेंसी जो होगी वो सी बाई लेमडा, लेमडा जो होगा सी बाई न्यू हो जाएगा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का देख लो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का c is equals to nu lambda, nu is nothing c by lambda, lambda is nothing c by nu. ये देख लो सर, आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में एक चीज अच्छी बात है कि इसकी स्पीड फिक्स्ड है, तो फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे वेवलेंथ कम हो जाएगा, वेव बढ़ाओगे वेवलेंथ बढ़ाओगे फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी। अपोजिट सोच लो, एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होंगे पक्का। तो दो चीजें मेन याद रखिएगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की जो स्पीड होती है स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होती है, स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होती है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर चलते हैं, और जो इनका फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ होता है एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल चलेगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल चलेगा। अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस जो होंगे ऑब्वियस उसके अंदर बहुत सारे लोग होंगे, तो इसको हम लोग क्या बोल देते हैं? स्पेक्ट्रम बोल देते हैं। और स्पेक्ट्रम जो ऑब्वियस है जिसमें लगातार लाइट्स आ रही हो बिना किसी गैप के हो रही हो, उसको जिस जगह पे लगातार लाइट आ रही है उसको क्या बोल देते हैं? कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम। उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? Continuous spectrum. और जहाँ पर बीच में गैप आ जाए उसको क्या बोल देंगे? Discontinuous spectrum. जैसे फॉर एग्जाम्पल ये देखो, ये क्या है सर? लगातार लाइट्स आ रही हैं अलग अलग जगह से। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का मतलब क्या हो गया कि सर अलग अलग टाइप की लाइट आ जाए। अब देख लो इतने टाइप की रेडिएशंस होती हैं सर। अर्थ और सबवेज में कौन सी होती है सर? ये वाली बहुत पतली सी, एसी पावर में, मॉनिटर्स में, मोबाइल में, धीरे धीरे जैसे जैसे आगे चलते जाओगे सनलाइट की एनर्जी देखो सर, मेडिकल एक्सरेज की एनर्जी देखो, रेडियो गामा रेज की एनर्जी देखो सर। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में यहाँ से लेकर वहाँ तक अलग अलग टाइप के, सोचो ना यहाँ से स्टार्ट हो रहा है थ्री हर्ट्ज से, थ्री हर्ट्ज से लेके सर थ्री हंड्रेड अपने पास थ्री हंड्रेड सर कितना पीको और मतलब पेटा तक जा रहा है, पेटा तक जा रहा है, ठीक है, वहाँ तक जाके हर्ट्ज तक जा रहा है। तो इसका मतलब क्या हो गया, आप इवन एनसीईआरटी में देखोगे ये दिख जाएगा आपको, एनसीईआरटी में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स दिख जाएँगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस दिख जाएँगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम दिख जाएगा आपको। कैसे sir? Gamma, X, U V, I R, Visible, microwave, FM radio, long radio waves. अब ये ना तुम्हें क्वेश्चन ये सब पूछा जाता है, ध्यान से देखना। सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा देखो फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा किसकी है, गामा रेज की, और सबसे कम, सबसे कम फ्रीक्वेंसी किसकी होगी, रेडियो वेव्स की। और अगर मैं उल्टा पूछूँ कि सबसे ज्यादा वेवलेंथ किसका है, तो सर रेडियो वेव्स का, इसकी क्या होगी, सबसे कम हो जाएगी। तो इसको याद करने का एक सिंपल सा तरीका होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम याद करना है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम को याद करने का एक सिंपल सा तरीका है। सर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम को याद करने का एक सिंपल सा तरीका बताता हूं। इसको याद करने का शॉर्टकट ये है, रेडियो में, रेडियो में रेडियो वेव्स, ये क्या हो गया रेडियो, सर ये क्या हो गया माइक्रो, रेडियो में आई मैं, तो ये क्या हो गया इंफ्रारेड, वचन देता हूं मतलब विजिबल, वचन देता हूं विजिबल, अल्ट्रावायलेट, अल्ट्रावायलेट, वचन देता हूं अल्ट्रावायलेट, रेडियो में आई वचन देता हूं, आई वो you ex girlfriend से चैट नहीं करूंगा, एक्स गर्लफ्रेंड से चैट, ये एक्सरे हो गया, ये क्या हो गया गामा रे हो गया, एक्सरे हो गया, ये क्या हो गया गामा रे हो गया, और ये क्या हो गया सर कॉस्मिक रेज हो गया। सर देख लीजिए क्या याद करने का ट्रिक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम को याद करना है तो आप सिंपल सा, आप या तो ऐसे याद कर लीजिए, ये लग नहीं रहा याद होगा, तो सिंपल सा ट्रिक क्या है, रेडियो में आई वचन देता हूं एक्स गर्लफ्रेंड से चैट नहीं करूंगा। अभी वचन देने का टाइम है नहीं, एग्जाम हो जाए, सिलेक्शन हो जाए, फिर देते रहिए, लेकिन हाँ अभी के लिए सुन लीजिए कहानी कैसे याद रखनी है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में सर रेडियो वेव्स की देखेंगे ना, तो रेडियो वेव्स में तो देखो यहाँ पे इधर से इधर जाओगे, इधर से इधर जाओगे, रेडियो वेव से इधर कॉस्मिक रेज या गामा रेज की तरफ, तो इधर क्या हो रहा होगा, फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करेगा। तो सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी होगी, कॉस्मिक रेज की। लेकिन अगर उल्टे आ जाओगे तो इधर क्या होगा सर, इधर क्या होगा, वेवलेंथ क्या होगा, इंक्रीज करेगा। इधर क्या हो जाएगा, वेवलेंथ क्या हो जाएगा, इंक्रीज करेगा। तो उधर फ्रीक्वेंसी इंक्रीज कर रही है, इधर से उधर से इधर आ रहे हैं फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है, इधर से इधर जा रहे हैं वेवलेंथ क्या होगा, इंक्रीज करेगा। अब याद करने का देख लो, रेडियो में आई वचन देता हूं एक्स गर्लफ्रेंड से चैट नहीं करूंगा, एक्स गर्लफ्रेंड से चैट नहीं करूंगा। क्वेश्चन देख लो किसका मैक्सिमम वेवलेंथ होगा, तो अभी जस्ट पढ़ा सर ट्रिक क्या है, <coughs> ट्रिक क्या है, यही तो है सर, इधर से इधर जाते हैं, इधर से इधर जाते हैं, फ्रीक्वेंसी क्या होती है, इंक्रीज होती है। इधर से इधर आते हैं, लैम्डा क्या होता है सर, इंक्रीज होता है। सबसे ज्यादा मैक्सिमम वेवलेंथ किसका होगा, सबसे ज्यादा मैक्सिमम वेवलेंथ किसका होगा, रेडियो वेव्स का होगा क्या, सबसे ज्यादा मैक्सिमम वेवलेंथ किसका होगा, रेडियो वेव्स का होगा। देख लेना भाई, सबसे ज्यादा मैक्सिमम वेवलेंथ किसका होगा? रेडियो वेव्स का होगा। याद करने का ट्रिक आपको पता है तो विद इन सेकंड ये क्वेश्चन कर लोगे। याद करने का ट्रिक पता है तो विद इन सेकंड कर लोगे। Which is the following है मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी किसकी ज्यादा होगी? तो याद रखना जैसे जैसे वचन दोगे ना हार्ट बीट बढ़ेगी। तो रेडियो में आई वचन देता हूं एक्स गर्लफ्रेंड से चैट नहीं करूंगा, इधर से इधर जाएंगे, जब ये वचन देते हैं तो फ्रीक्वेंसी क्या होती है? इंक्रीज करती है। फ्रीक्वेंसी क्या होती है? इंक्रीज करती है। सबसे ज्यादा किसकी फ्रीक्वेंसी है? कॉस्मिक रेज की है। सबसे ज्यादा किसकी फ्रीक्वेंसी है? कॉस्मिक रेज की है। सबसे ज्यादा किसकी फ्रीक्वेंसी है? कॉस्मिक रेज की है। पक्का। चलो अब एक ये क्वेश्चन नीट का क्वेश्चन पूछा हुआ है, नीट का क्वेश्चन पूछा हुआ है, नीट पीवाई क्यूज में है ये, नीट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में है, नीट पीवाई क्यूज में है ये। ये क्वेश्चन देख लीजिए नीट पीवाई क्यूज में क्या मिलेगा। A particular station of All India Radio क्या दिया हुआ है सर? फ्रीक्वेंसी दी हुई है कितना? 1368 kilo hertz, kilo hertz, kilo hertz को देखेंगे 1368 इंटू 10 की पावर 3 हर्ट्ज, ये फ्रीक्वेंसी दी हुई है, फ्रीक्वेंसी दी हुई है। क्या पूछ रहा है? वेवलेंथ बताइए सर। वेवलेंथ क्या होगा सर? किसी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का वेवलेंथ निकालना हो तो सी अपॉन न्यू कर सकते हैं, एंड that is 3 into ten की power 8 upon sir 1368 into ten की पावर 3। सर ये देख लो 3 इंटू टेन की power 5 upon 1368। Solve करेंगे सर, सॉल्व करेंगे, सॉल्व करके इसका आंसर निकालेंगे। मेरे पास जो आंसर आएगा, मेरे पास जो आंसर आएगा आप कैलकुलेट करके देख लीजिए। 3 लाख को किससे डिवाइड करेंगे, 3 लाख को किससे डिवाइड करेंगे, अब कैलकुलेशन देख लीजिए करके। एग्जाम हॉल में ऑब्वियस है एक ही दो कैलकुलेशन आएंगे तो अच्छे कैलकुलेशन दिए जा सकते हैं। इस, इस क्वेश्चन में तो यही देखा जा रहा था कि भैया आप कितना अच्छा कैलकुलेशन विद इन टाइम कर सकते हैं। तो 219.3 आ जाएगा, 219.3 आ जाएगा पक्का। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स क्या होती हैं सर? जो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर चले। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का स्पेक्ट्रा होता है, ऑब्वियस एक पूरा रेंज होता है, कहां से कहां तक, रेडियो से लेके कॉस्मिक रेज तक। कहां से कैसे याद रखेंगे? रेडियो में आई वचन देता हूं एक्स गर्लफ्रेंड से चैट नहीं करूंगा, ये पूरा तरीका हो गया, पूरा का पूरा कॉस अपने पास पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा ये कंटिन्यूअस चेन बन जाएगी। सर रेडियो से जब कॉस्मिक रेज तक जाते हैं फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करती है, उधर से आते हैं तो डिक्रीज करती है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की जो स्पीड होती है वो स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होती है, तो यहाँ पर फ्रीक्वेंसी इंटू लेमडा हमेशा किसके बराबर होगा, फ्रीक्वेंसी इंटू लेमडा हमेशा किसके बराबर होगा, C is equals to, C is equals to nu lambda होगा। और उसी का यूज करके फ्रीक्वेंसी जिसकी ज़्यादा उसका वेवलेंथ कम, वेवलेंथ जिसका ज़्यादा उसका फ्रीक्वेंसी कम, ये चीज़ें आप कर सकते हो पक्का। चलो बढ़िया। ये देखिएगा प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी की बात करते हैं, अब नई चीज देखते हैं। प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी क्या है सर? जैसे ही हमें पता चला इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, तो एक भाई साहब थे प्लैंक, उन्होंने क्या बोला, बहुत बहुत रिनाउंड आदमी थे, मतलब सोचो मैक्स प्लैंक जो थे ना, आइंस्टाइन लोग के सब लोग के गुरु थे उधर, उन लोग के एचओडीज थे, उन लोगों के मास्टर थे वो, ठीक है, तो उस टाइम के लोग थे प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी। इन्होंने क्या बोला कि यार जितनी भी रेडिएशंस आती है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जितनी भी आ रही हैं, ये सब के सब ना कंटिन्यूअस नहीं है, इन सब की ना अपनी स्मॉल छोटे छोटे पॉकेट्स ऑफ एनर्जी है, और इन छोटे छोटे पॉकेट्स की जो एनर्जी होगी, देख लेना ध्यान से, जितनी भी रेडिएशन एनर्जी एमिट हो रही है चाहे एब्जॉर्ब हो रही है, वो कंटिन्यूअस नहीं है। क्या है वो? डिसकंटिन्यूअस है, और वो छोटे छोटे पैकेट्स ऑफ एनर्जी के फॉर्म में है। सम क्वांटा, उसको क्या बोल देते हैं? उस पैकेट्स को क्या बोल देते हैं? क्वांटा बोल देते हैं। उस पैकेट्स को क्या बोल देते हैं? Quanta. In case of light उसको हम लोग बोल देते हैं फोटॉन्स, अदरवाइज नॉर्मल केस में क्या बोला जाता है? क्वांटम बोला जाता है। इन केस ऑफ लाइट इसको हम लोग बोल देते हैं फोटॉन, और अदर केस में क्या बोला जाता है सर? क्वांटम बोला जाता है। सर देख लो, इसको क्या बोलते हैं? फोटॉन, और इसको क्या बोलते हैं? क्वांटम। पक्का ये कंटिन्यूअस नहीं होता, this is not the continuous, not continuous, ठीक है, ये कंटिन्यूअस नहीं होगा। ये प्लैंक ने बोला कि सर कोई भी लाइट आ रही है ना, आपको देखने में लग रही है कि सर ये रेडिएशन है, नहीं, इसके अंदर देखोगे तो छोटे छोटे पैकेट्स ऑफ एनर्जी है, छोटे छोटे पैकेट्स ऑफ एनर्जी हैं, और इन्हीं को हम लोग क्या बोल देते हैं? Quanta. In case of light इसका नाम क्या हो जाता है? फोटॉन, और बाकी लोगों में क्वांटम बोल देते हैं। इन्होंने एक लाइन बोली कि जो एनर्जी होती है हर एक क्वांटम की, ये जो होती है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी होती है। याद रखिएगा सर, ये स्टेटमेंट किसका था? प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी का। सर एनर्जी को उन्होंने किससे रिलेट किया था? फ्रीक्वेंसी से, वेवलेंथ से रिलेट नहीं किया था। वो अलग बात है कि अब हमें पता है कि फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ एक दूसरे का अपोजिट चलते हैं, लेकिन कोई पूछे प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी का ओरिजिनल लाइन तो क्या होता है? Energy of each quantum is directly proportional to frequency. Energy directly proportional to क्या हो जाएगी? फ्रीक्वेंसी। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं? एच इंटू न्यू। ये क्या है सर? ये फॉर्मूला हम लोग यूज करेंगे, E is equals to H nu, where, where H is Planck's constant, where H is Planck's constant, where H is Planck's constant, जिसकी वैल्यू होती है 6.66 इंटू टेन की power minus thirty four joules per second, ठीक है, ये वैल्यू हो जाती है एच की। E is equals to H nu. अच्छा, एक क्वांटम से इतनी एनर्जी है, अगर एन क्वांटम्स आ जाएं, अगर एन क्वांटम्स आ जाएं, अगर एन क्वांटम्स आ जाएं तो एन क्वांटम में क्या हो जाएगा? ईच क्वांटम की एनर्जी इतनी है तो एन फोटॉन्स की एनर्जी कितनी हो जाएगी? अगर एन फोटॉन्स की एनर्जी निकालें तो E is equals to N H nu हो जाएगा। सर एन टाइम्स मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, एक की एच न्यू है तो सर 10 की कितनी होगी? 10 टाइम्स, 20 की कितनी होगी? 20 टाइम्स, 30 की कितनी होगी? 30 टाइम्स। तो एन फोटॉन्स की एनर्जी कितनी हो जाएगी? E is equals to N into H into nu. फिर किसने बोल दिया कि सर एक बात बताऊं, E is equals to H nu बताया आपने, या फिर सर यहाँ पर न्यू दिया, तो सर एक काम करते हैं ना, अभी थोड़ी देर पहले ही तो पढ़ा था कि सर न्यू की वैल्यू क्या होती है, सी बाई लेमडा होती है। सर ये पुट कर सकते हैं, आप पुट करने को कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, आप एनर्जी की वैल्यू ऐसे भी लिख सकते हो। सर ये वन फोटॉन के लिए होगा, फॉर वन फोटॉन, एक फोटॉन की एनर्जी निकालनी है तो ऐसे निकलेगी, या फिर अगर एन फोटॉन्स की निकालनी है तो N into H into nu and that is equals to N H C by lambda, N H C by lambda.
N H C by lambda कितने फोटॉन्स के लिए? For N photons, N photons, N photons के लिए कितना हो जाएगा इसकी एनर्जी? सर एक फोटॉन के लिए इतना, एन फोटॉन्स के लिए कितना हो जाएगा? बना लो, E is equals to H nu या एन एच न्यू हो जाएगा सर, श्योर हो तो एन फोटॉन्स की एनर्जी इतनी हो जाएगी, एन फोटॉन्स की एनर्जी इतनी हो जाएगी, श्योर है सर, पक्का। चलिए E is equals to H nu, N, N into H nu, ये आ जाएगा, N H C by lambda आ जाएगा। ये हम लोगों के पास बातें आ गई। अच्छा एक बात और बताओ, एनर्जी हमने पढ़ा है, एनर्जी हमेशा क्या रहती है? कंजर्व रहती है। एनर्जी हमेशा क्या रहती है? कंजर्व रहती है। एनर्जी का चलो यहाँ बहुत छोटी छोटी एनर्जी होंगी तो यूनिट्स ऑफ एनर्जी भी थोड़ा डिस्कस कर ही लेते हैं, यूनिट्स ऑफ एनर्जी भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, यूनिट्स ऑफ एनर्जी भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। Units of energy, units of energy क्या होती है, ध्यान सुनिएगा, यूनिट्स ऑफ एनर्जी क्या होता है ये देखना सर। एनर्जी का यूनिट होता है, अगर जूल लेते हैं, कैलोरी होता है, और वन कैलोरी को क्या लिखते हैं हम लोग, 4.2 जूल्स लिखते हैं, ये जूल्स हो जाता है। अगर मैं बात करूं, एक और एनर्जी का यूनिट होता है जिसको हम बोलते हैं electron volt. Electron volt energy का यूनिट है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, या फिर इसी को बोल देते हैं EV, and that is equals to 1.6 into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल्स, ये वैल्यू भी हो जाती है। ईवी का मतलब ये होता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट का, एक्चुअली एनर्जी जो होती है ना, energy on charge Q due to voltage V। Sir किसी वोल्टेज V के कारण किसी चार्ज के ऊपर कितना चार्ज, कितना एनर्जी आता है, Q into V। कितना एनर्जी आता है, Q into V। तो एनर्जी ऑन चार्ज this, ये क्या हो जाता है, Q into V हो जाता है। कितना हो जाता है, Q into V हो जाता है। तो इन फोटॉन्स की एनर्जी कितनी हो जाएगी, E is equals to N H nu, E is equals to H nu, H C by lambda, N H nu bar. Energy on charge Q due to this voltage Q into V, पक्का। सर इलेक्ट्रॉन के ऊपर क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन इंटू वोल्ट, तो ये एनर्जी का यूनिट हो जाता है, यूनिट ऑफ एनर्जी हो जाती है, पक्का। एक वर्ड और यूज करते हैं जब एनर्जी की बात चली है तो अब ये देख ही लेते हैं। इंटेंसिटी की बात, पावर क्या होता है, चलो पहले पावर बताओ। पावर क्या होता है, energy per unit time. Power का यूनिट क्या होता है, वॉट. और वॉट का मतलब होता है कि sir joules per second, joules per second यही होता है। वॉट का मतलब क्या हो गया, जूल्स पर सेकंड, तो ये देख लीजिएगा सर, जूल्स पर सेकंड ये देख लीजिएगा। एनर्जी का यूनिट क्या होता है सर, जूल, और इसका पर सेकंड, तो वॉट एनर्जी अपॉन टाइम। एक चीज और होती है, कहीं भी मिल जाए, intensity is nothing, energy per unit area per unit time. Intensity ऐसे निकाल देते हैं, पर यूनिट एरिया से डिवाइड कर दीजिए तो इंटेंसिटी आ जाएगी। पावर के लिए क्या करते हैं, एनर्जी पर यूनिट टाइम निकाल दीजिए तो पावर आ जाएगा। पावर के लिए क्या करते हैं, एनर्जी पर यूनिट टाइम निकाल दीजिए, पावर आ जाएगा। इंटेंसिटी क्या है, energy per unit area per unit time आ जाएगा, पक्का। तो एन फोटॉन्स के केस में ये होगा, इंटेंसिटी ये है। अच्छा एक दो चीजें, हमेशा हम लोग कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी करते हैं।
कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी करते हैं तो इसी से अब एक चीज याद रखिएगा, अगर मैं ऐसा कोई कॉन्सेप्ट लेके आऊं कि सर एक बॉडी है, अगर उसने कोई रेडिएशन एब्जॉर्ब करी, मान लो न्यू रेडिएशन एब्जॉर्ब करी और इससे दो रेडिएशन मैंने बाहर निकाल दी, न्यू वन और न्यू टू, तो सर इनके बीच में क्या रिलेशन होगा? सर यहां पर मुझे एक चीज पता है कि एनर्जी क्या रहेगी, जितना एब्जॉर्ब करोगे वही रिलीज कर सकते हो, क्योंकि ऑब्वियस हमने क्या पढ़ा, एनर्जी क्या रहती है, कंजर्व रहती है, एनर्जी क्या रहती है, कंजर्व रहती है, तो जितना एनर्जी आप एब्जॉर्ब करोगे वही रिलीज करोगे। कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब करोगे सर, एच न्यू एब्जॉर्ब करोगे, कितना रिलीज कर रहे हो, H nu one plus H nu two. Sir H common कर दें तो nu is equals to nothing, nu one plus nu two. Sir देख लीजिएगा, सर आप देखेंगे फ्रीक्वेंसी डायरेक्टली ऐड हो जाता है। अगर एक ही बॉडी के ऊपर दो फ्रीक्वेंसीज आ रही हैं या एक फ्रीक्वेंसी जा रही है तो उनके केस में आप फ्रीक्वेंसी को डायरेक्ट ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। क्यों? क्योंकि एनर्जी कंजर्व है। लेकिन अगर यही चीज, अगर यही चीज, अगर यही चीज वेवलेंथ के टर्म में होता कि सर आने वाली जो लाइट है उसका वेवलेंथ लेमडा है और सर इसमें से दो लेमडा वन और दो एनर्जी निकल रही है, दो, एक लेमडा एब्जॉर्ब कर रहे हैं और एक लेमडा वन लेमडा टू क्या हो रहा है, रिलीज हो रहा है, तो इस केस में ये क्या लिखेंगे, H C by lambda, energy जो एब्जॉर्ब होगा और एनर्जी जो रिलीज होगा H C by lambda one plus H C by lambda two, यही होगा। Sir H C H C common है तो क्या बच जाएगा, one by lambda, one by lambda one plus one by lambda two, ये देख लीजिएगा ऐसा आ जाएगा क्या। फ्रीक्वेंसी क्या होगी, nu one plus nu two, lambda क्या होगा सर, लेमडा डायरेक्ट एडिशन नहीं करेगा, one by lambda is nothing, one by lambda one plus one by lambda two, यही होगा। तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का जब रूल फॉलो किया जाएगा, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का जब रूल फॉलो किया जाएगा तो आपको फ्रीक्वेंसी डायरेक्टली एडिटिव दिख रही, और ये तो देख लो सारे फॉर्मूले एक साथ लिखे हुए हैं। अगर एक फोटॉन के लिए एनर्जी बात की जाए तो E is equals to H nu या H C by lambda. Sir N photons की बात की जाए तो N H nu, N H C by lambda. Units of energy electron volt में दिया है तो आप ऐसे कन्वर्ट कर लेंगे, या जूल्स में दिया है तो डिवाइडेड बाई कर लेंगे। सर पावर क्या होता है, एनर्जी पर यूनिट टाइम, एक सेकंड में कितनी एनर्जी रिलीज करते हैं उसी को पावर बोलते हैं। इंटेंसिटी क्या होती है, energy per unit area per unit time. Conservation of energy करेंगे तो frequency is nothing, nu one plus nu two हो जाएगा। Lambda is nothing, one by lambda is nothing, one by lambda one plus one by lambda two हो जाएगा। This is what Planck's quantum theory. चलो एक एक करते हैं, इन सारे फॉर्मुलेज के ऊपर कुछ क्वेश्चंस करते हैं। चलिए बताइए, फ्रीक्वेंसी और एनर्जी बताना है, वेवलेंथ का, फोटॉन का वेवलेंथ दिया हुआ है, कैसे निकालेंगे सर? वेवलेंथ दिया हुआ है, पहला काम क्या करेंगे, वेवलेंथ को किस में कन्वर्ट करेंगे सर, उसको ना स्टैंडर्ड यूनिट में कन्वर्ट कर लेना। क्यों? क्योंकि भैया एक बात बताऊं, टेन की power minus ten metres. Sir metres में क्यों किया? क्योंकि ऐसा यूनिट फॉलो करो भाई, यूनिट में एग्जाम में याद रखना हमेशा ऐसा यूनिट ट्राई करना। एंगस्ट्रॉम की बात करेंगे तो एंगस्ट्रॉम is ten की पावर माइनस टेन मीटर या फिर टेन की पावर माइनस एट सेंटीमीटर हो जाता है, ठीक है। तो देख लो सर ये कितना हो गया, फाइव इंटू टेन की power minus seven, five into ten की पावर माइनस सेवन मीटर हो गया। और अगर मैं बोलूं एनर्जी की बात करूं तो energy is nothing, energy, energy क्या होगी, फ्रीक्वेंसी निकालनी है, फ्रीक्वेंसी कैसे निकलेगी, सी बाई लेमडा। सी की वैल्यू कितनी है, थ्री इंटू टेन की power eight, five into ten की पावर माइनस सेवन, कितना हो जाएगा, zero point six into ten की पावर फिफ्टीन, या हम बोल सकते हैं six into six into ten की पावर फोर्टीन, ये हर्ट्ज आ जाएगा। फ्रीक्वेंसी इतनी आ जाएगी। किसने बोला सर एनर्जी बताओ, तो energy is nothing, H into nu लिख सकता हूं। एच की वैल्यू कितनी है, six point six into ten की पावर माइनस थर्टी फोर, फ्रीक्वेंसी कितनी है, सिक्स इंटू टेन की power fourteen, six point six into six thirty six, thirty nine point six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी, या हम बोल सकते हैं सर इसको क्या लिख देंगे, थ्री नाइन्टी सिक्स इंटू टेन की पावर, इसकी वैल्यू बढ़ा रहे हैं तो इसकी वैल्यू क्या, सॉरी उल्टा कर देना, इसकी वैल्यू 3.96 कर देते हैं इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन जूल्स कर देते हैं। ये जूल्स में इतना एनर्जी आ जाएगा। किसने बोल दिया, देख लो फ्रीक्वेंसी निकालना है, फ्रीक्वेंसी निकाल लो, एनर्जी निकालनी है एच न्यू से निकाल दो, energy is not equals, E is equals to H nu, E is equals to H nu, E is equals to H nu हो जाएगा पक्का। तो E is equals to H nu ऐसे करके निकाल दीजिए, E is equals to H nu ऐसे करके निकाल दीजिए, पक्का डन। देखना energy is equals to H nu ऐसे निकलेगा, E is equals to H nu ऐसे आएगा। अच्छा मुझसे किसने बोल दिया कि सर एक बात बताइए, अगर इस एनर्जी को, अगर इस एनर्जी को कितना आ रहा है 3.96 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन जूल्स आया। किसने बोला सर नहीं सर मुझे तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चाहिए, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चाहिए, तो जूल्स को किससे डिवाइड करूंगा कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाएगा, 1.6 इंटू माइनस टेन, ये फिर किस में आ जाएगा, अगर इससे कर दूंगा तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाएगा। जितना भी आए दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास, 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास आ जाएगा पक्का। तो फ्रीक्वेंसी दी है तो वेवलेंथ निकाल दो, वेवलेंथ दिया है तो फ्रीक्वेंसी निकाल दो, E is equals to H nu कर दो। अगला क्वेश्चन आप खुद से ट्राई करो, अगला क्वेश्चन आप खुद से ट्राई करो, क्या होगा, क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, निकालो, टाइम लो, निकालो, क्या आएगा इस क्वेश्चन का आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, क्या आएगा इस क्वेश्चन का आंसर, देखो क्या हो जाएगा sir, calculate the wavelength, energy दी हुई है, देखना भाई साहब एनर्जी दी हुई है कितना, टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अरे भैया टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, फटाफट इसको किस में कन्वर्ट करोगे, टू इंटू किसमें कन्वर्ट करोगे, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की power minus nineteen joules, two into one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल्स, ये दिया हुआ है, इलेक्ट्रॉन की एनर्जी दी हुई है। सर एक काम करते हैं, अब इस एनर्जी को किसके इक्वल पुट कर दो, अगर मैं देखूं तो वेवलेंथ क्या हो जाएगा, एनर्जी is nothing, H into nu लिख सकता हूँ, H is equals to H nu लिख सकता हूँ। न्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी sir? Two into one point six into ten की power minus nineteen, six point six into ten की पावर माइनस थर्टी फोर, यही आएगा। फ्रीक्वेंसी क्या आ जाएगी? हर्ट्ज में आ जाएगी। जितनी भी आए, मुझे अब एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकालनी क्योंकि एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, मैं कैलकुलेशन पे नहीं जाऊंगा अभी, मैं फ्रीक्वेंसी निकाल सकता हूं। किसने बोला सर वेवलेंथ बताओ, तो वेवलेंथ क्या हो जाएगा? सी अपॉन न्यू हो जाएगा। सी की वैल्यू कितनी होगी? थ्री इंटू टेन की पावर एट। फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कितनी है? Two into one point six into ten की power minus nineteen divide by six point six into ten की पावर माइनस थर्टी फोर, यही होगा शायद। वेवलेंथ की वैल्यू निकालने जाओगे शायद हमें ये दिखने को मिल जाए, ये चीज़ ऊपर आ जाएगी और divided by, divide by two into one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, ये क्या आ जाएगा? वेवलेंथ क्या आ जाएगा? मीटर आ जाएगा। वेवलेंथ क्या आ जाएगा? मीटर में आ जाएगा। फ्रीक्वेंसी क्या आ जाएगी? इसमें आ जाएगी। तो फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ देख लो, निकाल सकते हो पक्का। फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ निकाल सकते हैं सर, निकाल दीजिए। फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ निकाल दीजिए, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ ऐसे निकाल दीजिए पक्का। एनर्जी दी थी इसको जूल्स में कन्वर्ट कर दीजिएगा। प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी में ऑब्वियस सब कुछ एसआई यूनिट में लेके चलना है, तो एसआई यूनिट में पहले कन्वर्ट कर दीजिए फिर निकाल दीजिए। सर कितने फोटॉन्स की रिक्वायरमेंट है, कितने फोटॉन्स की रिक्वायरमेंट है? The number of photons या photons of light having a wavelength this are necessary to provide one joule. Energy दी हुई है सर, एनर्जी दी हुई है, वेवलेंथ दिया हुआ है, नंबर ऑफ फोटॉन्स निकालना है। वेवलेंथ को पहले किसमें कन्वर्ट कर दोगे सर? लैम्डा की वैल्यू को आप किसमें लोगे सर? लैम्डा की वैल्यू को किसमें लोगे? 4000 एंगस्ट्रॉम, मतलब 4000 इंटू टेन की पावर माइनस टेन मीटर्स, ठीक है सर। फोर इंटू टेन की पावर माइनस सेवन मीटर ले लेंगे, फोर इंटू टेन की पावर माइनस सेवन मीटर ले लेंगे, यही होगा। तो एनर्जी की वैल्यू निकाल के देखो, ये वन है, एन की वैल्यू नहीं पता, एच की वैल्यू कितनी है, एच की वैल्यू कितनी है, तो ये एच की value six point six into ten की पावर माइनस थर्टी फोर, सी की वैल्यू कितनी है थ्री इंटू टेन की पावर एट, लैम्डा की वैल्यू कितनी है फोर इंटू टेन की power minus seven. Sir N की वैल्यू निकालना है, कुछ नहीं करना, four upon six point six into three, ten की पावर को इधर ही सॉल्व कर लो, टेन की पावर्स को इधर ही सॉल्व कर लो, कितना हो जाएगा सर? फोर, ये कितना हो गया sir? Minus seven plus seven हो गया, फिफ्टीन हो गया, प्लस सेवन फिफ्टीन हो गया, फिफ्टीन माइनस करेंगे, फिफ्टीन माइनस करेंगे तो वो कितना हो जाएगा सर? ये कितना हो जाएगा? टेन की पावर माइनस नाइनटीन हो जाएगा क्या? माइनस नाइनटीन हो जाएगा क्या? पक्का सर। देखिएगा एन का नंबर कितना आ गया, फोर अपॉन, इसकी वैल्यू देखेंगे तो ये it is, it will be approximately nineteen point eight.
टेन की पावर प्लस नाइनटीन आ जाएगा, टेन की पावर नाइनटीन आ जाएगा। ये फोर अपॉन ट्वेंटी ले लें, फोर अपॉन ट्वेंटी ले लें तो वन बाई फाइव हो जाएगा। One by five is nothing, zero point two into ten की power nineteen, sir two into ten की power eighteen. Number of photons approximately कितना आ जाएगा, टू इंटू टेन की पावर एटीन आ जाएगा, टू इंटू टेन की पावर एटीन आ जाएगा, टू इंटू टेन की पावर एटीन आ जाएगा पक्का। तो नंबर ऑफ फोटॉन्स ऐसे निकालेंगे, E is equals to N H C by lambda. तो प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी क्या बोलता है, प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी क्या बोलता है, निकालो। ये देखो, ये क्वेश्चन भी देखिए क्या बोल रहा है सर, एक की वेवलेंथ दी है एनर्जी इतनी है, दूसरे की वेवलेंथ इतनी है एनर्जी इतनी है, कैसे रिलेट करेंगे? आपको ही पता है अगर E one by E two करता हूं सर, एनर्जी जो होती है, एनर्जी होती है H C by lambda. Sir E one energy is inversely proportional to lambda होगा, तो sir E one by E two का अगर रेशियो लिखते हो तो lambda two by lambda one लिखना पड़ेगा, इनवर्सली है ना, वन ऊपर आ रहा है तो यहाँ टू आएगा। लेमडा टू कितना है सर, लेमडा टू कितना है sir, lambda two sixteen thousand divide by eight thousand क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। ई वन की वैल्यू कितनी होगी, two times E two. E one की वैल्यू कितनी होगी, two times E two. E one की वैल्यू कितनी होगी, two times E two. E one की वैल्यू कितनी होगी, टू टाइम्स ई टू। देख लीजिए फिर से आपके पास क्वेश्चन पड़ा हुआ है कि सर एक नैनोमीटर का, देख लो भाई क्वेश्चन, सर 300 नैनोमीटर आप क्या कर रहे हो, एब्जॉर्ब कर रहे हो। एक कितने सौ, कितने सौ, 760 नैनोमीटर का एक रेडिएशन रिलीज कर रहे हो। अगला रेडिएशन बताओ कितने का होगा, 360, 300 नैनोमीटर्स का एनर्जी आप एब्जॉर्ब कर रहे हो, 760 का आपने रिलीज कर दिया, लैम्डा बताओ। कोई बोले सर कम का एब्जॉर्ब कर रहे हैं ज़्यादा का रिलीज कर रहे हैं, अरे भैया वेवलेंथ है, वेवलेंथ कम का ही होगा, वे-, जितना वेवलेंथ कम होगा उतनी ज़्यादा एनर्जी होगी। कोई ये सोचे ना सर इसकी एनर्जी ज़्यादा नहीं, वेवलेंथ में अपोजिट चलता है, जितना वेवलेंथ ज़्यादा उतनी एनर्जी कम हो जाएगी। तो देख लो यहाँ पर सीधा सीधा फॉर्मूला लिख सकते हैं कि sir one by three hundred is nothing, one by seven sixty plus one by lambda. Sir one by lambda क्या आ जाएगा, four sixty three hundred into seven sixty क्या हो जाएगा सर, देखेंगे सर वन बाई लेमडा या लेमडा की बात करें तो लेमडा की वैल्यू क्या हो जाएगी, three hundred into seventy six upon three hundred into seventy six upon forty six, ये आ जाएगा। लेमडा की वैल्यू इतनी आ जाएगी, जितना भी नैनोमीटर्स में जितना भी आ जाए, ये देखोगे नैनोमीटर्स में इतनी वैल्यू आ जाएगी, three hundred into seventy six upon forty six, मतलब ये वैल्यू वन पॉइंट फाइव के आसपास होगी, तो फोर फिफ्टी के आसपास फोर नाइन्टी सिक्स आएगा शायद। कैलकुलेट करें तो एग्जैक्टली अब 450 में दो ऑप्शन दिए हुए हैं, तो एग्जाम हॉल में इसका मतलब सामने वाला चाहता है कि सर कैलकुलेट करे और कुछ भी नहीं, ठीक है। 76 divide by 46 into 300, 76 divide by 46 into 300, अरे 496 कितना आ जाएगा इंटू 496, ये आ जाएगा answer. C is the correct answer. तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रा पढ़ा, उसके बाद प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी पढ़ी। प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी क्या कहता है कि भैया आप जब भी एनर्जी को देखोगे तो अब से कोई भी रेडिएशन आ रही है उससे कंटिन्यूअस एनर्जी नहीं आएगी, आप उससे क्या देखोगे, डिसकंटिन्यूअस एनर्जी देखोगे। आप उससे क्या देखोगे, डिसकंटिन्यूअस एनर्जी देखोगे, डिसकंटिन्यूअस एनर्जी मिलेगी, छोटे छोटे पैकेट्स ऑफ एनर्जी मिलेगी। एनर्जी की वैल्यू क्या होगी, एच न्यू, या फिर अगर एन फोटॉन्स है, एन क्वांटम नंबर्स है तो एन एच न्यू। अगर एच सी बाई लेमडा के टर्म से बात करें तो E is equals to H C by lambda या N H C by lambda हो जाएगा, E is equals to H C by lambda या N H C by lambda हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें हम लोगों ने बात करी, डिस्कस करा। अब देखो ध्यान से, इसके ऊपर ही एक चीज़ आएगी, that is known as photo electric effect. Photo electric effect आप फिजिक्स में भी पढ़ते हो, वहां पर भी बहुत अच्छे से आता है, यहाँ पर भी हम लोग एक बार देख लेते हैं। एटम पूरा चैप्टर ही फिजिक्स में एक बार आता है, मॉडर्न फिजिक्स में ना, ठीक है। तो इसलिए बहुत सारे लोगों का ऐसे ही स्ट्रांग होता है। एक्चुअली ये हर्ट्ज साइंटिस्ट थे, हर्ट्ज साइंटिस्ट ने क्या करा, एक एक्सपेरिमेंट करा, इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट करा, एक इंटरेस्टिंग सा एक्सपेरिमेंट करा। इन्होंने क्या बोला कि अगर कुछ मेटल्स जिनके जैसे लाइक पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम, इन सब मेटल्स के ऊपर अगर मैं एक्सपेरिमेंट करता हूँ, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम, इन सब मेटल्स को अगर मैं लाइट देता हूं तो मुझे क्या देखने को मिलता है सर, इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, इलेक्ट्रिक करंट क्या हो रहा है, इजेक्ट हो रहा है। मतलब कुछ लोगों के ऊपर पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम, इन सबको अगर लाइट देते हैं तो इनके ऊपर क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है। इनसे क्या हो रही है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है, और इसी को क्या बोलते हैं, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। इसी को, इस फंडे को क्या बोलेंगे, अगर लाइट देने से, अगर फोटॉन्स देने से, किसी को लाइट देने से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो तो उसको क्या बोलेंगे, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट बोलेंगे। उसको क्या बोलेंगे, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट बोलेंगे। क्या बोलेंगे, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट बोल देंगे। तो हर्ट्ज ने सिंपल सा एक्सपेरिमेंट करा, लेकिन हर्ट्ज को ना ये नहीं पता था कि एक्चुअली इसको मैथमेटिकली कैसे एक्सप्लेन करें, इसको मैथमेटिकली कैसे एक्सप्लेन किया जाए। इवन हर्ट्ज ने देखोगे ना तो हर्ट्ज ने क्या किया था, ठीक है, हर्ट्ज ने क्या किया था, ये एक्सपेरिमेंट करके भी दिखाया। सोचो उसको ना बेचारे को मतलब वो नहीं पता था कि यार हो क्या रहा है। हर्ट्ज ने बस मैथमेटिकली कुछ नहीं पता चला, कुछ एक्सपेरिमेंट्स में रिजल्ट्स आए कि जो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं ना वो बहुत जल्दी निकलते हैं, मतलब कोई टाइम के लैग नहीं होता, इलेक्ट्रॉन जो निकलते हैं बहुत जल्दी निकलते हैं, there is no time lag between the striking the light beam and ejection of electron. मतलब जैसे ही आपने लाइट डाला फटाफट इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो जाएंगे, तो फोटोन से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है, that is no, that's why को क्या बोल देंगे, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट बोल देंगे। ये एक्सपेरिमेंट किया हर्ट्ज ने। ध्यान सुनना, हर्ट्ज ने एक बात और बोली कि जितने भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, सर जितना ज्यादा ब्राइटनेस बढ़ाओगे लाइट की, इंटेंसिटी जितनी ज्यादा बढ़ाओगे, इंटेंसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ रहा है, मतलब करंट उतना ज्यादा ज्यादा हो जाएगा। ध्यान सुनिएगा, इंटेंसिटी जितना बढ़ाएंगे, मतलब इंटेंसिटी मतलब सर इंटेंसिटी मतलब खूब सारी लाइट्स का मतलब lights intensity energy per unit area per unit time बढ़ा दो, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या होंगे, ज्यादा। जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट होंगे, ऑब्वियस इलेक्ट्रॉन्स के अपोजिट डायरेक्शन में क्या होगा, करंट आएगा। तो यही फंडा अपनाया। इन्होंने एक चीज और ऑब्जर्व करी इस एक्सपेरिमेंट में, एक चीज और ऑब्जर्व करी, क्या कि हर एक मेटल के लिए, for each metal there is minimum frequency which is known as, which is known as threshold frequency. कुछ ऐसी सर, एक ऐसा हर एक मेटल के लिए कुछ ना कुछ ऐसी फ्रीक्वेंसी है जिसको हम लोग थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, जिसके नीचे की अगर फ्रीक्वेंसी की लाइट देते हो, अगर इससे नीचे फ्रीक्वेंसी की लाइट देते हो तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं आता है। Below which photo electric effect is not observed, मतलब इसके बाद ही आएगा, इससे नीचे नहीं आएगा, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को आप ऑब्जर्व नहीं कर सकते हो। For each metal there is a minimum frequency या threshold frequency below which photo electric effect is not observe. ठीक है, अब जैसे किसने बोला अरे सर इसमें क्या होगा, ध्यान सुनना, अब देखना, अब किसी फ्रीक्वेंसी पे at a frequency the ejected electrons come out with certain kinetic energy. देखो बेचारे ने सब कुछ बताया, और जो काइनेटिक एनर्जी होती है sir increases with increase in frequency, जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ाएँगे काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो ये सारी बातें हर्ट्ज करके चला गया। हर्ट्ज ना बेचारा मतलब सारा एक्सप्लेन करके गया कि भाई ये ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, बस बताता गया कि ऐसा हो रहा है, ये एक्सपेरिमेंट है, इसमें ये होता है, लेकिन ये नहीं बता पा रहा क्यों होता है। बेचारा इसमें फंस गया, उसको ये नहीं पता चल रहा क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है, ये क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है। वो बस ये जान रहा है कि यार मैं ना ऐसा लाइट मारा, देखा कि यार फटाफट इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं, मैंने लाइट मारा, देखो ये लाइट मार रहा हूं, ये लाइट दिया, देखो इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट हो रहे हैं, देखो यहाँ एम मीटर में करंट आ गई, बेचारा खुश हो गया। बोला देखिए कल तक आप देख रहे थे, कल यही डिस्चार्ज ट्यूब में आप वोल्टेज दे रहे थे और आप इसमें इलेक्ट्रॉन दे रहे थे, आज उल्टा हो रहा है, लाइट दे रहे हैं, यहां से इलेक्ट्रॉन बाहर आ जा रहा है। ये बेचारा ने एक्सपेरिमेंट तो कर लिया हर्ट्ज ने बहुत अच्छे से, इवन इसने बातें भी अच्छी अच्छी बोली, ये सारी लाइंस एनसीईआरटी में है, तो इसलिए एनसीईआरटी की लाइंस में लेके आया हूँ, ठीक है ना, एनसीईआरटी, लेकिन मैथमेटिकली एक्सप्लेन नहीं कर पाया, मैथमेटिकली इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाया। मैथमेटिकली कौन एक्सप्लेन करेगा? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को मैथमेटिकली एक्सप्लेन किया आइंस्टाइन ने, और इसीलिए आइंस्टाइन को हमने नोबेल प्राइज दिया था। एक्चुअली लोगों को, बहुत कम लोगों को पता होता है, आइंस्टाइन को जो नोबेल प्राइज मिला था वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए मिला था। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को सक्सेसफुली एक्सप्लेन करने के लिए, सही से एक्सप्लेन करने के लिए मिला था, ठीक है ना। E is equals to M C square लोगों को लगता है कि E is equals to M C square, but ऐसा नहीं होता। आइंस्टाइन को मिला था सक्सेसफुली एक्सप्लेन करने के लिए। देखिएगा ध्यान से क्या होता है, ये देखो ये क्या होता है। आइंस्टाइन ने क्या करा, आइंस्टाइन ने मैथमेटिकली क्या एक्सप्लेन करा सर, आइंस्टाइन ने मैथमेटिकल एक्सप्लेनेशन दिया, बोला कि भाई साहब सुनिए ना, मैथमेटिकल एक्सप्लेनेशन दिया, और आपको भी यही एक्सप्लेनेशन न्यूमेरिकल में यूज करनी है फॉर फोटो इलेक्ट्रिक और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट।
मैथमेटिकल एक्सप्लेनेशन दिया गया of photo electric effect, mathematical explanation of photo electric effect के बारे में। ध्यान से देखना मैथमेटिकल एक्सप्लेनेशन क्या दिया गया। सर इसने बोला कि कोई लाइट आएगी, ध्यान से देखिएगा, कोई लाइट आएगी तो इसके पास कोई लाइट आ रही है तो इसकी अपनी एनर्जी होगी, इसकी अपनी एनर्जी होगी, इंसिडेंट एनर्जी होगी। कोई लाइट आएगी तो इसकी अपनी एनर्जी होगी। सर किसी मेटेलिक सरफेस पे पड़ रही है तो अभी आपने जस्ट पढ़ा था कि हर एक मेटल के पास अपना कुछ एनर्जी होता है जिसके नीचे वो नहीं देता, तो उसको हम लोग बोल देते हैं थ्रेशोल्ड एनर्जी। सर ध्यान सुनना, थ्रेशोल्ड एनर्जी या फिर इसी को नाम दे देते हैं हम लोग वर्क फंक्शन, इसी का नाम क्या रख देते हैं हम लोग, वर्क फंक्शन रख देते हैं। सर वर्क फंक्शन डब्ल्यू रख देते हैं, थ्रेशोल्ड एनर्जी। सर देखिएगा ये एनर्जी होगी। सर अगर आपकी लाइट, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या बोला गया, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है, कब होता है, photo electric effect is observed, photo electric effect कब ऑब्जर्व होगा, जब इंसिडेंट लाइट जो होगी, इंसिडेंट एनर्जी जो उधर से आ रही जो लाइट है उसकी एनर्जी किससे ज्यादा हो, थ्रेशोल्ड से ज्यादा हो, थ्रेशोल्ड एनर्जी से ज्यादा होनी चाहिए, तभी आप क्या कर पाएंगे, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देख पाएंगे। लोगों ने बोला सर थ्रेशोल्ड एनर्जी बताइए, तो थ्रेशोल्ड एनर्जी कुछ नहीं, ध्यान से देखिएगा, थ्रेशोल्ड एनर्जी का फॉर्मूला, वर्क डन का, वर्क फंक्शन का फॉर्मूला एच न्यू नॉट लिख देते हैं या फिर H C by lambda naught लिख देते हैं। ये वर्क फंक्शन है, वेयर न्यू नॉट क्या है सर, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। इससे नीचे अगर आपकी फ्रीक्वेंसी है तो आप एमिट नहीं कर पाएंगे, फिर आप फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं दिखा पाएंगे। और लेमडा नॉट की बात करें तो लेमडा नॉट क्या है, इसी को हम लोग बोल देंगे सर इस फ्रीक्वेंसी पे जो वेवलेंथ ऑब्जर्व होगा उसी को क्या बोल देंगे, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। ध्यान सुनिएगा, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कब कब हो सकता है, कब कब नहीं हो सकता है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कब कब ऑब्जर्व करेंगे, कब कब नहीं करेंगे, ये देख लीजिएगा। आइंस्टाइन ने मैथमेटिकली एक्सप्लेन करा, बोला कि सुनिए ना, अगर आपकी एनर्जी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखना अपने पास, और आइंस्टाइन की बात को ध्यान से सुनना क्योंकि अब यहीं से कहानी शुरू होगी। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, उसने बोला कि भैया फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कब ऑब्जर्व करोगे, कब ऑब्जर्व करोगे, जब क्या हो सर, तीन कंडीशन हो। इंसिडेंट एनर्जी जो हो, आने वाली जो एनर्जी हो वो किससे ज्यादा हो, वो किससे ज्यादा हो, थ्रेशोल्ड एनर्जी से ज्यादा हो, तभी वो इसके इलेक्ट्रॉन निकाल पाएगा ना। अगर मान लो कोई मेटल अपने इलेक्ट्रॉन लेके बैठा है तो वो कैसे इलेक्ट्रॉन दे देगा। यहां पर इलेक्ट्रॉन बैठा हुआ है, ये इलेक्ट्रॉन कब निकलेगा बाहर, जब आने वाले की एनर्जी, जब ये आने वाले की एनर्जी क्या हो जाए सर, ज्यादा हो जाए, जब आने वाले की एनर्जी ज्यादा हो जाए तभी निकल पाएगा। अगर इंसिडेंट, अगर इंसिडेंट एनर्जी कम हुई थ्रेशोल्ड से तो नहीं होगी। दूसरी बात सर, अगर इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी, याद रखिएगा हमेशा आने वाली लाइट की फ्रीक्वेंसी, आने वाली लाइट की फ्रीक्वेंसी, इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी जो होगी वो किससे ज़्यादा होनी चाहिए, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा होनी चाहिए, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा होनी चाहिए।
इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी किससे ज्यादा होनी चाहिए? थ्रेशोल्ड से। एंड द थर्ड वन, इसी को लिखने का एक और तरीका, आने वाली लाइट का जो वेवलेंथ है, आने वाली लाइट का जो वेवलेंथ है वो हमेशा क्या होना चाहिए? कम होना चाहिए, क्योंकि अगर फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी तो ऑब्वियस है वेवलेंथ क्या होगा? कम होगा। तो ये क्या होगा? Threshold wavelength, threshold wavelength, threshold wavelength. ये याद रखिएगा, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट तीन ही कंडीशन में पॉसिबल है। कौन कौन सी? आइंस्टाइन ने बोला, सुनो एक काम करो, आइंस्टाइन ने बोला कि भैया ये तभी पॉसिबल होगा जब इंसिडेंट एनर्जी ज्यादा हो, या फिर इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी ज्यादा हो, या इंसिडेंट वेवलेंथ। इनडायरेक्ट में वही कह रहा है, ऊपर वाली लाइन को ही अलग अलग तरीके से बोला जा रहा है। एनर्जी ज्यादा हो मतलब फ्रीक्वेंसी ज्यादा होनी चाहिए, वेवलेंथ कम होनी चाहिए। होता क्या है मैथमेटिकली क्या एक्सप्लेन किया उसने, बोला यार एक बात बताओ, आने वाली लाइट की अपनी एनर्जी है, ये तभी इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करा पाएगा, तभी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट करा पाएगा जब इसकी एनर्जी ज्यादा हो इससे। क्यों? क्योंकि इतना अमाउंट ऑफ एनर्जी तो इलेक्ट्रॉन इस क्या कर रहा है, एब्जॉर्ब कर ले रहा है। मान लो मैंने बोला कि यार ये इलेक्ट्रॉन ना चालीस रुपए से ऊपर दोगे ना तभी बाहर निकलेगा, तो मतलब सामने वाला अगर तीस रुपए लेके आएगा तो ये इलेक्ट्रॉन कभी इजेक्ट हो पाएगा क्या? नहीं हो पाएगा। तो ये बंदा क्या लेके आएगा? चालीस से ऊपर। अगर चालीस रुपए लेके आया या पैंतालीस रुपए लेके आया, चालीस पे तो कुछ नहीं होगा, पैंतालीस रुपए लेके आया तो चालीस रुपए कौन एब्जॉर्ब कर गया? इलेक्ट्रॉन, ये थ्रेशोल्ड में चला गया। और पांच रुपए जो बचे वो क्या करेगा? अब पता चल गया, अब इलेक्ट्रॉन को पता चल गया मिनिमम चालीस चाहिए था, अब पैंतालीस लेके आया है तो क्या करेगा? पांच रुपए का क्या हो जाएगा? काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। इधर जो जाएगा वो क्या कहलाएगा? काइनेटिक एनर्जी ऑफ, इधर जो कहलाएगा वो क्या होगा? Kinetic energy of photo electron. ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नॉर्मल इलेक्ट्रॉन नहीं बोलते हम लोग, फोटो इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं। तो अकॉर्डिंग टू, अकॉर्डिंग टू भाई साहब हम लोग इनके बारे में पकड़ ले, अगर इनके बारे में बात कर लें तो इनके बारे में हम लोग ये बोल सकते हैं कि अकॉर्डिंग टू आइंस्टाइन हमने क्या पढ़ा, एनर्जी का लेखा जोखा पढ़ लेते हैं कि जो सर इंसिडेंट एनर्जी होगी ना वो दो काम करती है। पहला काम क्या करती है? थ्रेशोल्ड एनर्जी में देती है अपना कंट्रीब्यूशन, बोलती है भाई कोई बात नहीं तू अपना एनर्जी ले ले यार। और प्लस उसके बाद ज्यादा एनर्जी होगी तो वो कहां चली जाएगी? काइनेटिक एनर्जी में। वो कहां चली जाएगी? काइनेटिक एनर्जी में। कहां चली जाएगी? काइनेटिक एनर्जी में। मैथमेटिकली एक्सप्लेन किया और इसी के लिए नोबेल प्राइज दिया गया। इंसिडेंट एनर्जी मान लो फ्रीक्वेंसी के टर्म में लिखें, थ्रेशोल्ड एनर्जी अगर फ्रीक्वेंसी के टर्म में लिखें, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? H nu minus H nu naught हो जाएगा, या फिर H nu minus nu naught हो जाएगा। ये देखिएगा काइनेटिक एनर्जी ऐसे होता क्या है सर, यहाँ काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन का कितना होगा? Half M E V square होगा, half M E V square होगा क्या सर? देखिएगा काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला, यही सब फॉर्मूला देने के लिए सोचो जो फॉर्मूला तो वही पढ़ रहे हो, आइंस्टाइन ने इसी फॉर्मूला देने के लिए उसने क्या किया मिला, उसको क्या मिला? नोबेल प्राइज मिल गया।
टाइम टाइम की बात है, आज के टाइम पे ये फॉर्मूला तुम इलेवंथ क्लास में पढ़ ले रहे हो, उस टाइम आइंस्टाइन भाई साहब उतनी मेहनत करके पढ़ रहे थे। आज के टाइम पे तुम मेरे साथ साथ दो मिनट में पढ़ ले रहे हो, यही चीज़ के लिए उनको कितनी मेहनत करनी पड़ी। इंसिडेंट एनर्जी किसके इक्वल है? थ्रेशोल्ड प्लस काइनेटिक एनर्जी की। मतलब काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? Incident energy minus threshold energy. H common कर लो, nu minus nu naught. Nu क्या है? आने वाली लाइट की फ्रीक्वेंसी। न्यू नॉट क्या है? थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। आने वाली लाइट की फ्रीक्वेंसी को हम लोग क्या दे रहे हैं सर? इसको क्या बोल रहे हैं? न्यू। और इसको क्या बोल दे रहे हैं? न्यू नॉट बोल दे रहे हैं। आने वाली वेवलेंथ को क्या बोल रहे हैं? लेमडा। और इसको क्या बोल दे रहे हैं? लेमडा नॉट बोल दे रहे हैं। यही होगा शायद पक्का। तो लेमडा और लेमडा नॉट श्योर हो। तो incident energy is nothing, threshold plus kinetic energy, half m v square. Kinetic energy is nothing, h nu minus h nu naught, h nu minus nu naught हो जाएगा। तो ये अपने पास। फिर किसने बोला सर मुझे ना, अच्छा देख लो यहाँ पर प्रूफ भी हो जाएगा। एक बात बताना, अगर फ्रीक्वेंसी न्यू की value greater than nu naught है, न्यू की value greater than nu naught है, तो ये वैल्यू क्या आएगी? पॉजिटिव। और तभी काइनेटिक एनर्जी क्या आएगा? पॉजिटिव। काइनेटिक एनर्जी कभी निगेटिव नहीं हो सकता। क्यों सर? मास कभी निगेटिव नहीं हो सकता और वेलोसिटी का स्क्वायर कभी निगेटिव हो नहीं सकता। तो सर काइनेटिक एनर्जी कभी निगेटिव नहीं हो सकता, इसीलिए इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी, ये फ्रीक्वेंसी हमेशा ग्रेटर होगी किससे? थ्रेशोल्ड से, पक्का। किसने बोला सर मुझे ना ये सेम चीज आप उसके उसमें उसके नाम में बताओ, आपने जो ये बताया इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या? एच सी बाई लेमडा लिख सकता हूं and that is equals to h c by lambda naught plus kinetic energy लिख सकता हूं। सर काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला चाहूं तो मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूं, h c minus lambda h c by lambda naught, या फिर अगर एच सी कॉमन कर दिया जाए तो one by lambda minus one by lambda naught. Sir kinetic energy की वैल्यू जो होगी वो क्या होगा? H c lambda naught minus lambda upon lambda into lambda naught, यही होगा काइनेटिक एनर्जी का एक फॉर्मूला, ये भी याद आता है। अगर वेवलेंथ के टर्म में बात करो तो देख लो वेवलेंथ यहीं पे होगा। देख लो यहाँ पर थ्रेशोल्ड आने वाली जो वेवलेंथ है वो कम होनी चाहिए किससे? थ्रेशोल्ड वेवलेंथ से। देख लो यही एक्सप्लेनेशन किसने दिया? साइन अपने पास आइंस्टाइन भाई साहब ने, और इसी से उनको नोबेल प्राइज मिल गया। करना क्या है? यही सब काइनेटिक एनर्जी निकालते रहो, काइनेटिक एनर्जी निकाल दो, काइनेटिक एनर्जी निकाल दो। बस एक दो चीजें याद रखिएगा, एक दो चीजें याद रखिएगा सर, एक दो चीजें। अगर इंटेंसिटी बढ़ाते हो, इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है सुनना ध्यान से, इंटेंसिटी इंक्रीज करते हो मतलब सर आप क्या कर रहे हो, नंबर ऑफ फोटॉन्स इंक्रीज कर रहे हो। इंटेंसिटी बढ़ाने का मतलब क्या हो रहा है, नंबर ऑफ फोटॉन्स इंक्रीज कर रहे हो, मतलब लाइट इंक्रीज कर रहे हो। जितने नंबर ऑफ फोटॉन्स आएंगे उतने ज्यादा फोटो इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट होंगे। इंटेंसिटी बढ़ने का मतलब होता है कि जितने ज्यादा नंबर ऑफ फोटॉन्स आएंगे उतने फोटो इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट होंगे। इसका एक सिंपल सा रूल होता है, एक फोटॉन एक फोटो इलेक्ट्रॉन को बाहर निकलेगा, एक लाइट आएगी एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालेगी, तो जितना लाइट आएगा उतने फोटो इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे। मतलब इंटेंसिटी बढ़ाते हैं तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ जाता है, फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ जाता है, लेकिन काइनेटिक एनर्जी पे कोई फर्क नहीं पड़ता। काइनेटिक एनर्जी क्या रहती है? सेम रहती है। काइनेटिक एनर्जी क्या रहती है? सेम रहती है। इंटेंसिटी बढ़ाते हैं तो नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ता है, नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स बढ़ता है, फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ता है, काइनेटिक एनर्जी क्या रहेगी? सेम। किसने बोला कैसे? भाई एक बात बताओ, किसने बोला सर ऐसे कैसे काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ रहा है तो? नहीं। क्यों? क्योंकि सर देखिएगा फॉर्मूला काइनेटिक एनर्जी का फॉर्म, चलो ऐसे लिख देता हूं, एच न्यू। सर आपने क्या बोला सर, ये था काइनेटिक एनर्जी, या यहां से हमने काइनेटिक एनर्जी क्या निकाला था, काइनेटिक एनर्जी क्या निकाला था, H nu minus nu naught निकाला था, ये चीज थी, nu minus H nu minus nu naught निकाला था, यही था। ये एक फोटॉन के लिए आया था, फॉर वन फोटॉन। किसने बोला सर वन फोटॉन के लिए आपने ऐसे निकाला। अगर मैं ए, क्या बढ़ा दूं, इंटेंसिटी बढ़ा दूं, मतलब नंबर ऑफ फोटॉन्स ज्यादा कर दूंगा, तो सर फॉर एन फोटॉन्स, अगर एन फोटॉन्स आएगा तो ध्यान सुनना क्या चेंज हो जाएगा सर, एनर्जी एन टाइम्स हो जाएगी। बहुत बढ़िया, एन एच न्यू हो गया, एनर्जी कितनी हो जाएगी, एन एच न्यू। सर ये कितना हो जाएगा, एन एच न्यू नॉट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन को निकालने की एच न्यू नॉट है, तो एन इलेक्ट्रॉन्स को निकालने की कितनी होगी, इतनी। सर काइनेटिक एनर्जी भी कितनी हो जाएगी, एक इलेक्ट्रॉन की इतनी है तो एन टाइम्स काइनेटिक एनर्जी या फिर half M E V square. Sir एक इलेक्ट्रॉन की kinetic energy half M V square है, तो एन इलेक्ट्रॉन्स की कितनी हो जाएगी, एन। देख लो शायद एन फोटॉन्स में सब जगह एन कॉमन आ जाएगा, फिर से कितना आ गया, शायद वही रिलेशन आ गया काइनेटिक एनर्जी का। काइनेटिक एनर्जी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, काइनेटिक एनर्जी अभी भी उतना ही रहेगा। एन फोटॉन्स आ जाएंगे, नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ाओगे, नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ाओगे, फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ जाएगा, फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ जाएगा, फोटो इलेक्ट्रॉन्स बढ़ जाएंगे, बट काइनेटिक एनर्जी सेम रहेगी। क्यों? क्योंकि देखो ना, एक सिंपल सी बात बोल रहा हूं, एक नॉर्मल ट्रांजेक्शन सोचो। ये कहानी ये कह रहा है कि सर एक पेन का प्राइस, या चलो ए, मेरे पास इस पेन का प्राइस पांच रुपए है, एक बंदे के पास, मैं जो एक बंदा आ रहा है हमारी दुकान पे, उसके पास दस रुपये हैं, तो दस रुपये आएगा, पाँच रुपये का पेन लेगा और पाँच रुपये हम उसको लेके चले जाएंगे, यही होगा। दस रुपये में से पाँच रुपये पेन खरीदने में लगा दिए, पाँच रुपये पॉकेट में रख के चला जाएगा। अब एक आदमी आया दस रुपये लेके चला गया, फिर दो आदमी आया, दूसरा आदमी आया दस रुपये लिया, उसने फिर से पाँच रुपये का पेन खरीदा, फिर से चला गया पाँच रुपये लेके, फिर से दस रुपये, ऐसे करके सौ आदमी भी आ जाएं, क्या इस पेन का प्राइस चेंज होगा क्या? क्या एक एक आदमी की काइनेटिक एनर्जी चेंज होगी क्या? नहीं, सब आएंगे दस ही रुपये लेके आएंगे, पांच देंगे पांच लेके चले जाएंगे, दस देंगे पांच, तो क्या हो रहा है सर? ना इंटेंसिटी बढ़ाने का मतलब क्या हो रहा है, आप एनर्जी नहीं बढ़ा रहे हो, इंटेंसिटी बढ़ा रहे हो। मतलब सर आपने इसका प्राइस नहीं बढ़ाया, इस पेन का प्राइस नहीं बढ़ाया। आपने क्या बोला कि पहले एक आदमी आता था दस रुपए लेके पांच रुपए का पेन खरीदता था, चला जाता था, अब एक आदमी नहीं आएगा, अब सौ आदमी आएंगे। उससे क्या हो गया? एक आदमी आएगा तो पांच रुपए, सौ आदमी आएंगे तो भी पेन का प्राइस पांच रुपए। बस ये होगा कि पेन ज्यादा बिकेगा, पेन ज्यादा बिकेगा, फोटो इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा निकलेंगे, ये पेन ज्यादा निकलेगा बाहर, फोटो इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकलेंगे, फोटो इलेक्ट्रिक करंट सेम होगा। लेकिन सबके पास दस रुपए लेके आएंगे तो पांच और पांच ही बचेगा ना, तो काइनेटिक एनर्जी तो सबकी सेम ही रहेगी। देख लो।
अब देखना, किसने बोला नहीं सर एनर्जी बढ़ा दे तो, अगर फ्रीक्वेंसी इंक्रीज कर दे तो, फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करेंगे तो सर फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करेंगे तो आपको ही पता है फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करते हैं तो काइनेटिक एनर्जी में क्या होता है sir, H nu minus H nu naught. Sir देखिएगा ये वाली जो वैल्यू है ये तो कांस्टेंट है ना, कांस्टेंट फॉर ईच मेटल, ये हर एक मेटल के लिए क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। ईच मेटल के लिए, हर एक मेटल के लिए क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। H nu minus H nu naught हर एक मेटल के लिए क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। सर आपने फ्रीक्वेंसी बढ़ा दी तो इसकी वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू इंक्रीज होगी, तो काइनेटिक एनर्जी भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। लेकिन ये बात याद रखिएगा, कभी ये मत बोल दीजिएगा frequency is directly proportional to kinetic energy, नहीं, ये नहीं होगा। सर फ्रीक्वेंसी डबल करेंगे, फ्रीक्वेंसी टू टाइम्स करते हैं तो काइनेटिक एनर्जी ऐसा मत लिख दीजिएगा kinetic energy becomes two times, नहीं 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 नहीं, ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सर ये पता नहीं है, इसकी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पता। सर आप न्यू को टू टाइम्स बढ़ाएँगे, काइनेटिक एनर्जी हो सकता है दो से ज़्यादा इंक्रीज कर जाए, काइनेटिक एनर्जी दो से ज़्यादा इंक्रीज कर जाए। सच बताऊँ तो याद रखिएगा, दो केस बता दिया, दो केस बता दिया, ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ऐसा होता है पक्का। अब यही फिजिक्स में जाएँगे तो वहाँ स्टॉपिंग पोटेंशियल का भी कॉन्सेप्ट आ जाता है, स्टॉपिंग पोटेंशियल का भी कॉन्सेप्ट आ जाता है। चलिए यहाँ पर एक चीज बताइएगा, अगर इसका ग्राफ बनाना हो, इसका काइनेटिक एनर्जी का और फ्रीक्वेंसी का ग्राफ बनाना हो, काइनेटिक एनर्जी को मैंने वाई एक्सिस पे रख दिया, काइनेटिक एनर्जी को वाई एक्सिस पे रख दिया, फ्रीक्वेंसी को मैंने एक्स एक्सिस पे रख दिया, बताएँगे इसका ग्राफ कैसा बनेगा, कैसा बनेगा? स्ट्रेट लाइन बनेगा, y is equals to m x plus c बनेगा, y is equals to m x plus c बनेगा। Sir kinetic energy versus nu का ग्राफ बनाएँगे, काइनेटिक एनर्जी वर्सेस न्यू का फ्रीक्वेंसी का ग्राफ बनाएँगे तो पता है कैसा बनेगा, काइनेटिक एनर्जी वर्सेस न्यू का ग्राफ बनाएँगे तो पता है कैसा बनेगा, देखना ये बन जाएगा। ये क्या है सर, ये क्या है सर, ये क्या है सर, ये क्या है, वर्क फंक्शन है, ये वर्क फंक्शन है, मतलब एच न्यू नॉट वाली जो एनर्जी है ये है। सर काइनेटिक एनर्जी आपका देख लो पॉजिटिव दिखेगा हमेशा, काइनेटिक एनर्जी निगेटिव कभी हो नहीं सकता। जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ाएँगे एक टाइम आएगा जब फ्रीक्वेंसी किसकी इक्वल हो जाएगी sir, frequency is nothing, nu naught हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी किसकी इक्वल हो जाएगी, न्यू नॉट के फ्रीक्वेंसी। और जैसे ही इस पॉइंट पे आएँगे सर काइनेटिक एनर्जी जीरो, जैसे ही इसके ऊपर जाएँगे सर स्लोप क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा, स्लोप क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी एच से इंक्रीज करेगी, हो गया, बना दो। किसने बोला sir intensity versus, intensity versus kinetic energy का ग्राफ बनाए तो, इंटेंसिटी वर्सेस काइनेटिक एनर्जी का ग्राफ बनाए तो भैया इंटेंसिटी बढ़ा दीजिएगा, काइनेटिक एनर्जी को इंटेंसिटी बढ़ाइए, ये काइनेटिक एनर्जी है।
इंटेंसिटी बढ़ाएँगे सर, नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ाएँगे, काइनेटिक एनर्जी को कोई फर्क पड़ेगा क्या? काइनेटिक एनर्जी क्या रहेगी? सेम रहेगी सबके लिए, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी को इंटेंसिटी से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो एक छोटा सा न्यूमेरिकल, छोटे छोटे न्यूमेरिकल, इसके ऊपर छोटा सा न्यूमेरिकल आएगा, और नहीं इन दोनों के ऊपर छोटे छोटे न्यूमेरिकल्स आएँगे, और नहीं तो ये थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आएँगे जो कि चाहे तो फिजिक्स से कीजिए चाहे तो केमिस्ट्री से कर लीजिए। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट दोनों साइड है, दोनों साइड में से कहीं से भी कर लीजिए। चलिए, जैसे ये क्वेश्चन एनसीईआरटी का क्वेश्चन दिया है, मैं जानबूझ के एनसीईआरटी क्वेश्चंस लेके आ रहा हूं क्योंकि एनसीईआरटी क्वेश्चंस डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे में नीट में आ जाते हैं। इस क्वेश्चन में देखो सीधा सीधा बोला जा रहा है, सीधा सीधा बोला जा रहा है कि सर आपके पास सीधा सीधा ये बोला जा रहा है कि आपके साथ क्या हो रहा है। अगर यहां देखोगे, यहां पर क्या बोला जा रहा है, ये देख लो क्या लिखा जा रहा है। सर यहां पर हमें बताया जा रहा है कि जीरो वेलोसिटी, मतलब जीरो वेलोसिटी का मतलब क्या हो गया, काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई, जीरो हो गई। काइनेटिक एनर्जी जीरो हो गई, कितनी हो गई काइनेटिक एनर्जी, कितनी हो गई, जीरो हो गई। सर देखोगे काइनेटिक एनर्जी जीरो है, इसका मतलब सर काइनेटिक एनर्जी जीरो है मतलब जो भी एनर्जी आ रही है वो किसके पास जा रही है, वर्क फंक्शन के। तो वर्क फंक्शन यहां पर जो वर्क फंक्शन है वो किसके इक्वल हो जाएगा, इंसिडेंट एनर्जी के इक्वल हो जाएगा। वर्क फंक्शन किसके इक्वल हो जाएगा, इंसिडेंट एनर्जी के इक्वल हो जाएगा। और सर वर्क फंक्शन किसके इक्वल हो जाएगा, इंसिडेंट एनर्जी के। Sir work function incident energy के इक्वल हो गया तो W naught is nothing H C by lambda. Sir कितना हो जाएगा, एच की वैल्यू 6.6 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर, सी की वैल्यू 3 इंटू टेन की पावर एट, लेमडा की वैल्यू कितनी हो गई 6800 इंटू एंगस्ट्रॉम में 10 की पावर माइनस टेन। एनर्जी इसका वैल्यू कितनी आ जाएगी जूल्स में। क्या सॉल्व करेंगे जितना भी आ जाए, ये 19.8 अपॉन 68 ऊपर आ गया 10 की पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स, नीचे आ गया 10 की पावर माइनस एट। तो सॉल्व करके जितना भी आए, एग्जैक्ट ऑब्वियस एनसीईआरटी क्वेश्चन है, थोड़ा सा गंदा कैलकुलेशन तो होगा ही होगा, लेकिन हाँ कोई दिक्कत नहीं यार, माइनस एटीन जूल्स आ जाएगी। ये सर थ्रेशोल्ड एनर्जी और इंसिडेंट एनर्जी क्या होगा, इक्वल। कोई बोले थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी चाहिए, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी चाहिए, सर क्या करेंगे, एक बात बताओ, जब सब कुछ इक्वल हो रहा है, डब्ल्यू नॉट किसके इक्वल हो गया, तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी न्यू नॉट भी किसके इक्वल होगा, न्यू के, और न्यू किसके इक्वल होगा, सी बाई लेमडा के। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी किसके इक्वल हो गया, फ्रीक्वेंसी के, and that is equals to C by lambda, three into ten की पावर एट। लेमडा की वैल्यू कितनी आ गई, तो लेमडा की वैल्यू देखेंगे सिक्सटी एट इंटू टेन की power minus eight metre, sir three upon sixty eight into ten की पावर सिक्सटीन, यही आ जाएगा हर्ट्ज में, यही आ जाएगा हर्ट्ज में, three upon sixty eight into ten की पावर सिक्सटीन हर्ट्ज, यही आ जाएगा हर्ट्ज में, निकाल दो।
ये देखिएगा, चलिए इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करके देखिए, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करके देखिए। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है, काइनेटिक एनर्जी निकालना है। सर आपको क्या दिया है, रेडिएशन ऑफ फ्रीक्वेंसी दी हुई है, कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे? तो कुछ नहीं, यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले हैं, काइनेटिक एनर्जी को किसके इक्वल पुट करेंगे, H nu minus nu naught put कर देंगे, आंसर आ जाएगा 6.6 इंटू टेन की power minus thirty four, minus thirty four. Nu की वैल्यू कितनी पुट कर दूंगा, seven sorry ten into ten की power fourteen minus seven into ten की पावर फोर्टीन। क्यों लिखा है ऐसे? क्योंकि कॉमन हो जाए पावर, ताकि आसानी से आंसर निकाला जा सके। आप एनसीईआरटी क्वेश्चंस में थोड़ा सा ये कर सकते हैं। अब ये देख लो, ये 19.8 हो गया और ये कितना हो गया, 10 की पावर माइनस ट्वेंटी हो गया। ये कितना आ जाएगा जूल्स में, ये कितना आ जाएगा माइनस जूल्स में, पक्का आ जाएगा। बस निकाल दो, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ऐसे होती है। अब फोटोन ऑफ वेवलेंथ इतना है, अगेन एनसीईआरटी क्वेश्चन है, एनर्जी बताइए, वेवलेंथ दिया हुआ है, strike on the metallic surface, work function दिया हुआ है, एनर्जी ऑफ फोटोन पहले बताइए, एनर्जी ऑफ फोटोन पहला पार्ट कैसे करेंगे, एनर्जी ऑफ फोटोन कितना हो गया सर, आपको ही पता है, एच सी बाई लेमडा कर देंगे, एच सी बाई लेमडा कितना होगा सर, ये कितना हो गया 6.6 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर, सी की वैल्यू थ्री इंटू टेन की पावर एट, लेमडा की वैल्यू निकालेंगे, lambda is nothing four into ten की पावर माइनस सेवन। ये एनर्जी जूल्स में आएगी, तो सर इसको एनर्जी को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करना है, तो आप इसको किससे डिवाइड कर देते हो, आप इसको किससे डिवाइड कर देते हो, 10 की power eight divided by four into ten की power minus seven, one point six से आप डिवाइड कर दो तो ये चीज़ किस में आ जाएगी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाएगी। ये चीज़ किस में आ जाएगी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाएगी। अब यहीं पर एक शॉर्टकट बता देता हूँ, यहीं पर एक शॉर्टकट याद रखिएगा। अगर लेमडा, ध्यान सुनना, अगर लेमडा नैनोमीटर्स में गिवन है, ठीक है, लेमडा अगर नैनोमीटर्स में गिवन है और लेमडा अगर एंगस्ट्रॉम में गिवन है, तो ध्यान सुनना, लेमडा अगर नैनोमीटर्स में है, then if lambda is this, तो then energy की जो वैल्यू होती है, एनर्जी जो होती है वो 1240 अपॉन लेमडा नैनोमीटर। इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आप डायरेक्ट निकाल सकते हो, ये डायरेक्ट निकाल सकते हो। अगर लेमडा एंगस्ट्रॉम में है तो एनर्जी की वैल्यू 12,400 अपॉन लेमडा एंगस्ट्रॉम में पुट करके निकाल सकते हो, डायरेक्ट एनर्जी निकल जाएगी। मतलब आप डायरेक्ट डायरेक्ट भी लेमडा से चाहें तो निकाल सकते हैं इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, इतने कन्वर्जेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी, इतने कन्वर्जेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। सर अब देखो, कोई बोले सर आप पूरा सॉल्व करो, भाई ठीक है ना, एग्जाम हॉल में आएगा सॉल्व करेंगे, 16 ये 3 4 कैंसिल आउट करो। Kinetic energy of the particle, kinetic energy कितनी आएगी सर, आने वाली जो एनर्जी है इंसिडेंट एनर्जी, minus incident energy minus क्या कर दूँ, काइनेट, अ, थ्रेशोल्ड एनर्जी कर दूँ, incident energy minus threshold energy कर दूँ। सर ये देखेंगे, अगर मैं सही से देखूँ तो ये 10 की पावर्स को सॉल्व करो कितना हो जाएगा, ये 19.8 हो गया, ये कितना हो गया 4 इंटू 1.6, 4 इंटू 1.6, नीचे कितना हो गया 6.4 हो गया। 10 की पावर सॉल्व करोगे कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी सिक्स ऊपर है, माइनस ट्वेंटी सिक्स ऊपर है और माइनस ट्वेंटी सिक्स नीचे है। अरे पूरा ही पूरा कैंसिल आउट हो गया, बहुत बढ़िया। तो 19.8 डिवाइड बाई 6.4 कितना आ जाएगा, मुझे लगता है 3 के आसपास आएगा, 2 पॉइंट समथिंग, 3 के सब आसपास आ जाएगा। 19.8 डिवाइड बाई 6.4, 3.09, क्या हो गया 3.09। Energy in electron volt 3.09। Sir आने वाली जो आने वाले इलेक्ट्रो ये काइनेटिक एनर्जी है, सर आने वाली एनर्जी जो है वो कितनी है 3.09 माइनस थ्रेशोल्ड एनर्जी कितनी हो गई, थ्रेशोल्ड एनर्जी कितनी हो गई 2.13, 2.13 कितना हो जाएगा सर, 9 में से 3 गया 6 और 10 में से 1 गया 9, 0.96 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। काइनेटिक एनर्जी कितनी है 0.96 electron volt. Velocity of the photo electron, sir photo electron की काइनेटिक एनर्जी किसके इक्वल होती है, half mass of electron into velocity square. तो वेलोसिटी स्क्वायर क्या हो जाएगा, 2 times kinetic energy upon mass of electron. Put कर दो, वेलोसिटी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अब ये अंडर रूट करके ऑब्वियस है भाई एनसीईआरटी के क्वेश्चन है तो थोड़ा सा रुलाते हैं। Mass of electron values put करेंगे जितना भी आए। अब देखो कैलकुलेशन तो वो है कि भाई जितना कैलकुलेशन करोगे उतनी कैलकुलेशन अपने को दिखती चली जाएगी, लेकिन हाँ कोशिश कर सकते हैं। तो चलो भाई अब ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो गया। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बाद अब चालू करते हैं कुछ और। क्या है तो सर एक बोलते हैं ब्लैक बॉडी रेडिएशन। अब थोड़ा सा थ्योरी फिर से एक बार देखो, न्यूमेरिकल्स हो गए, अब थोड़ी सी थ्योरी देख लेते हैं। ब्लैक बॉडी रेडिएशन क्या होती है। एक्चुअली ब्लैक बॉडी रेडिएशन जाने से पहले एक सिंपल सा चीज़, ये एनसीईआरटी की लाइन है बेटा, ध्यान सुनना, ये जो भी अभी पढ़ा रहा हूँ ये सारा कुछ एनसीईआरटी में है। किसी को लगे कि सर ये सब नहीं पढ़ना था, भैया एनसीईआरटी में अभी भी मिल जाएगा आपको, जाके देख सकते हैं। एक्चुअली यहाँ पर जो लाइन दी गई है ना वो ध्यान से सुनिएगा, इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट क्या है तो ये लाइन्स क्या बोला जा रहा है कि हॉट ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं, जो हॉट ऑब्जेक्ट्स होती हैं, they emit electromagnetic radiation over a wide range of wavelength. अलग अलग, जैसे जितनी हॉट ऑब्जेक्ट्स होंगे उनकी जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाते हैं, as the temperature is raised a higher proportion of short wavelength is generated, higher proportion of short wavelength is generated. मतलब जितना टेम्परेचर बढ़ाएँगे higher proportion of short wavelength generate होती चली जाएगी, उतनी ज़्यादा शॉर्ट वेवलेंथ जनरेट होती चली जाएगी।
सर इसी को लेके एनसीईआरटी में एक एग्जांपल दिया गया है। सेम एग्जांपल मैंने भी यहाँ कोट किया हुआ है कि एक आयरन रॉड को आप अगर आप हीट करते हो तो शुरुआत में वो क्या होता है, डल रेड। शुरुआत में वो क्या होता है, डल रेड। शुरुआत में वो क्या होता है, डल रेड। सर बाद में देखेंगे तो वो becomes more and more red. जैसे जैसे हीटिंग बढ़ाते जाएँगे और ज़्यादा रेड होता जाएगा, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाएँगे और ज़्यादा हीट होता रहेगा, और फर्दर हीटिंग करने के बाद देखेंगे वाइट हो जाएगा और उसके बाद ब्लू हो जाएगा। सर जैसे बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हाई हो जाए, मतलब क्या कहना चाह रहा है, ये कहना चाह रहा है कि सर जो रेड रेडिएशन है, जो रेड रेडिएशन है is most intense at particular temperature and the blue radiation is more intense at, मतलब ऐसा कुछ फिक्स नहीं है कि इस टेम्परेचर पे ये वाली, सर अलग-अलग टेम्परेचर पे अलग-अलग टेम्परेचर पे अलग-अलग रेडिएशंस आ सकती हैं। मतलब इंटेंसिटी जो होती है रेडिएशंस की, ध्यान से देखिएगा, intensity of different radiations emitted by hot wavelength hot body depends upon its temperature. मतलब अलग-अलग टेम्परेचर पे हो सकता है इस टेम्परेचर पे मुझे रेड कलर ज़्यादा इंटेंसिटी वाला लग रहा हो, लेकिन अलग टेम्परेचर पे ब्लू कलर ज़्यादा इंटेंसिटी वाला लग रहा हो, किसी और टेम्परेचर पे व्हाइट कलर ज़्यादा इंटेंसिटी का लग रहा हो। तो ये लाइन याद रखिएगा, हो सकता है सरसन रीजन या इस टाइप के क्वेश्चंस मिले तो वहां पर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि intensity of radiations of different wavelengths emitted by hot wavelength hot body depends upon its temperature. ये अपने पास ये डिपेंड करता है किसके ऊपर, टेम्परेचर के ऊपर, intensity of radiations of different wavelengths. पक्का देखोगे, ध्यान से देखना सर। इसी को ब्लैक बॉडी होता क्या है, एक ब्लैक बॉडी is what, एक आइडियल बॉडी है। Black body is nothing, an ideal body. Reality में बहुत कम एग्जिस्ट करता है, एग्जिस्ट ही नहीं करता। जो सारे के सारे रेडिएशंस एमिट करेगा, सारे के सारे फ्रीक्वेंसी के रेडिएशंस एमिट करता है और एब्जॉर्ब करता है। ऑब्वियस है, उसी बॉडी को क्या बोलते हैं, ब्लॉक ब्लैक बॉडी, और उस रेडिएशन को बोलते हैं ब्लैक बॉडी रेडिएशन। ऐसा कोई भी बॉडी एग्जिस्ट नहीं करता, there is no such any body. Carbon black को हम बोल देते हैं कि कार्बन ब्लैक is nothing, मतलब fairly close to black body, fairly close to black body. Actually black body को आप रियल में एनालाइज करना चाहते हैं तो ब्लैक बॉडी इस टाइप का आप एनालाइज कर सकते हो। एनसीईआरटी में पिक्चर दिया है कि भाई एक बार एक रेडिएशन घुस गई तो इसी के अंदर टकराती रहेगी, टकराती रहेगी, जो एब्जॉर्ब करेगा एमिट करता जाएगा, एब्जॉर्ब करेगा एमिट करता जाएगा। मतलब ये परफेक्ट रेडिएटर होता है, परफेक्ट रेडिएटर होता है। और इस केस में देखोगे तो ध्यान सुनना, जितना एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा उतना ही एनर्जी क्या करेगा, एमिट करेगा। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ब्लैक बॉडी। अब जब रेडिएशन की बात आती है तो ये रेडिएशन जो होती है, अमाउंट ऑफ लाइट जो रेडिएट करेगा, अमाउंट ऑफ लाइट या intensity of radiation, intensity of radiation जब हम बात करें, इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन की बात की जाए तो इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन जो होगा from a black black body and its spectral distribution depends on its temperature. जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाएंगे ये पूरा का पूरा चेंज होता जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, देखिएगा इंटेंसिटी और वेवलेंथ का ग्राफ देखिएगा, ये ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम हॉल में डायरेक्ट पूछा जा सकता है। सर देखिएगा जैसे जैसे वेवलेंथ बढ़ रही है, शुरुआत में देखेंगे धीरे धीरे इंटेंसिटी बढ़ रही है, लेकिन जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाया, टेम्प-, जैसे ही वेवलेंथ बढ़ाएंगे टेम्परेचर बढ़ा, सही इंटेंसिटी क्या होगी, ज़्यादा तेजी से बढ़ेगी। मतलब यहाँ ध्यान दीजिएगा, जब भी आपको मौका मिलेगा ये ग्राफ याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट।
सर टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो नॉर्मल इंटेंसिटी वर्सेस वेवलेंथ का ग्राफ ऐसा होता है, लेकिन जैसे ही टेम्परेचर हाई किया ये ग्राफ क्या हो गया, सडन पीक पे पहुँच जा रहा है, सडन पीक पे पहुँच जा रहा है। तो ये याद रखिएगा, at a given temperature intensity जो होती है इंक्रीज करती है, at a given temperature intensity increases with increase in wavelength. देखो धीरे धीरे बढ़ रही है, फिर एक मैक्सिमम तक जा रही है, फिर नीचे आ रही है, लेकिन जैसे ही टेम्परेचर बढ़ा रही है ग्राफ किधर को आ रहा है, इस साइड सडनली इंक्रीज कर रहा है। टेम्परेचर बढ़ाते ही इंटेंसिटी वेवलेंथ के साथ सडनली इंक्रीज करती है, पक्का। तो ये ग्राफ देख लीजिएगा। बाकी ये थ्योरेटिकल टॉपिक है कि हाँ भाई ब्लैक बॉडी क्या होता है, ब्लैक बॉडी रेडिएशन क्या होती है, ये सब चीज़ें आ जाती हैं पक्का। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो गया, प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी हो गई, ब्लैक बॉडी रेडिएशन हो गई। अब आते हैं हम अपने अगले टॉपिक पे जिसका नाम है बोर्स मॉडल। बोर्स मॉडल की बात करें तो ये किस पे बेस्ड है, ध्यान सुनिएगा, किस पे बेस्ड है सर? ये quantum theory of radiation and classical laws पे। ये पहली थ्योरी थी जिसपे दोनों चीजें यूज हो रही हैं। मतलब बोर्स मॉडल एप्लीकेबल होता है सिर्फ और सिर्फ सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के लिए, सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के लिए, मतलब जहाँ पर सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है। हाइड्रोजन के ऊपर होगा, हीलियम प्लस के ऊपर होगा, हीलियम के ऊपर नहीं होगा, helium plus, lithium plus two, मतलब जो भी बंदा, जैसे सोडियम है तो सोडियम के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, इलेवन इलेक्ट्रॉन्स हैं, इसके ऊपर बोर्स मॉडल नहीं होगा। लेकिन ऐसा मान लें हाइपोथेटिकली कि सोडियम पे प्लस टेन आ जाए चार्ज, हाइपोथेटिकल है, प्लस टेन आएगा नहीं, तो एक ही इलेक्ट्रॉन बचेगा, सोडियम प्लस टेन क्या कहलाएगा? तो सर ये क्या होगा, सोडियम प्लस टेन, एक ही इलेक्ट्रॉन बचेगा, सोडियम प्लस टेन, इसके ऊपर बोर्स मॉडल वैलिड हो जाएगा। लेकिन ऐसे बनता नहीं है, लेकिन हाँ इसके ऊपर नहीं होगा, सोडियम के ऊपर बोर्स मॉडल नहीं वैलिड होगा, सोडियम के ऊपर जो बोर्स मॉडल होगा, सोडियम के ऊपर जो बोर्स मॉडल होगा वो वैलिड नहीं होगा, ये वैलिड नहीं होगा। लेकिन इसके ऊपर बोर्स मॉडल अपना वैलिड होगा, इसके ऊपर बोर्स मॉडल क्या होगा, वैलिड होगा, इसके ऊपर बोर्स मॉडल वैलिड होगा, पक्का हो जाएगा। सर बोर्स मॉडल किसके ऊपर बेस्ड है? Sir based on particle nature of electron. जैसे हम कोई भी देखते हैं, हम पढ़ते हैं ड्यूअल नेचर, एक पार्टिकल नेचर होता है, एक वेव नेचर होता है। बोर्स मॉडल किस पे बेस्ड है? पार्टिकल नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन पे। सर बोर्स ने वो सारी गलतियाँ सही करने की कोशिश करी जो रदरफोर्ड ने करा था। रदरफोर्ड ने बोला था कि सर न्यूक्लियस फिक्स्ड है, उसके अराउंड इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं ऑर्बिट में घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं। मैक्सवेल ने इसको गलत प्रूव कर दिया था। मैक्सवेल ने बोला कि भैया अगर ऐसे घूमते रहेंगे तो एनर्जी एमिट करेंगे, और एनर्जी एमिट करके टेन की पावर माइनस सिक्स सेकंड्स में वो कहाँ चले जाएँगे, टेन की पावर माइनस सिक्स सेकंड्स में वो कहाँ चले जाएँगे, न्यूक्लियस के पास। ये बात किसने बोली थी? मैक्सवेल ने। तो बोर्स ने अलर्ट मोड पे था, उसने बोला यार बोर्स थोड़ा अलर्ट मोड से पहले बोला यार मैं ना एक इलेक्ट्रॉन सिस्टम के लिए बात करूंगा, मैं हाइड्रोजन को ज्यादा, हाइड्रोजन एटम को ही हम लोग बोर्स एटम बोल देते हैं, हाइड्रोजन एटम को ही हम लोग बोर्स एटम, कहीं ऐसा लिखा हो ना बोर्स एटम तो समझ जाना बोर्स एटम मतलब कुछ नहीं, हाइड्रोजन के एटम की बात कर रहा है। सर आपको Bohr's atom, hydrogen atom, sir Bohr's radius, अगर कहीं ऐसा लिखा होगा, अगर क्वेश्चन में कहीं लिखा हो बोर्स रेडियस मतलब सर फर्स्ट ऑर्बिट का radius, radius of first orbit.
अगर आपको बोल दिया जाए बोर्स ऑर्बिट तो याद रखिएगा ये इसको ना फ़र्स्ट इलेक्ट्रॉन बोर्स ऑर्बिट मतलब कौन सा ऑर्बिट, फ़र्स्ट ऑर्बिट। सर इसको ना एक ही इलेक्ट्रॉन, एक ही सिस्टम, एक ही वाला बहुत पसंद आया था, तो हाइड्रोजन के बारे में, हाइड्रोजन के बारे में फुल स्टडी करके आया बोर्स। बोला भाई मैं एक इलेक्ट्रॉन सिस्टम लेके चलूँगा और मैं उसके ऊपर अपनी पोस्टुलेट्स दूँगा, मैं अपनी बातें करूँगा। देख लो बोर्स मॉडल किस पे वैलिड होगा, किस पे अप्लाई कर सकते हो? बोर्स मॉडल हीलियम पे अप्लाई होगा क्या? नहीं सर। यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन्स हो जाएँगे? दो इलेक्ट्रॉन्स। बेरिलियम पे कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? चार, दो चले गए, दो इलेक्ट्रॉन्स। नहीं सर, नहीं हो सकता। कार्बन पे कितने होते हैं? छह। सर छह के छह चले गए, ज़ीरो इलेक्ट्रॉन्स। बोर्स मॉडल कहाँ लगेगा सर? जहाँ वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम होगा। वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम पे क्या लगेगा? बोर्स मॉडल लगेगा। वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम पे क्या लगेगा? बोर्स मॉडल लगेगा, पक्का। इंपॉर्टेंट पॉस्टुलेट क्या है, ध्यान सुनना, इंपॉर्टेंट पॉस्टुलेट क्या है? इंपॉर्टेंट पॉस्टुलेट बोर्स ने क्या तुक्के मारे, और ध्यान सुनना बोर्स का तुक्का भाई इतना तगड़ा था ना कि वो आज भी प्रूव नहीं हो पाएगा, कल की क्लास में जाके प्रूव हो पाएगा। बोर्स ने कुछ ऐसा तुक्का मार दिया, ये बोलते हैं ना तुक्का मारो तो ऐसा मारो एग्जाम में एकदम सेट हो जाए। होता है ना कि आदमी खुद ही फ्रस्ट्रेट हो जाए कि भाई इतने मार्क्स की पढ़ाई तो की नहीं थी मैंने, अच्छा इतने ही मार्क्स आ सकते हैं क्या, तुक्का इतना फिट हो गया, ठीक है, वैसी वाली हालत थी। ध्यान सुनना, इंपॉर्टेंट पॉस्टुलेट जो इमेजिन किया था, जो एजम्पशंस दिए थे बोर्स ने, वो क्या दिए थे? इंपॉर्टेंट पॉस्टुलेट में पहली बात करी जाए तो एटम क्या होता है सर? वही बात है कि एटम के पास न्यूक्लियस है, जिसके अंदर न्यूक्लियस के अंदर ही प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट है। साइज ऑफ न्यूक्लियस बहुत स्मॉल है, तो ये बात तो हम लोग रदरफोर्ड ने ही बता दी थी, इसी को इन्होंने चिपका दिया। इवन सेकंड पॉस्टुलेट को देखेंगे तो सेकंड पॉस्टुलेट भी क्या बोल रहा है कि negatively charge electron revolve around the nucleus in the same way as the planet revolve around the sun. Same बात वहाँ करी। पाथ भी क्या है इसका? सर्कुलर है। पाथ भी क्या है? सर्कुलर है। इवन आप देखो तो सब कुछ, ये भी रदरफोर्ड का था, ये भी रदरफोर्ड का। इन्होंने बोला अट्रैक्टिंग फोर्स, अट्रैक्शन फोर्स जो इलेक्ट्रोस्टैटिक और कुलम्बिक फोर्स है, that is equals to centrifugal force. मतलब जो अट्रैक्शन फोर्स अंदर की तरफ खींच रहा है उसको बाहर की तरफ कौन सा फोर्स मैनेज कर रहा है? Centrifugal force. कौन सा फोर्स मैनेज कर रहा है? Centrifugal force. एक बात बताओ, चार्ज ऑन न्यूक्लियस कैसे निकालोगे? पहले ये बताओ, चार्ज ऑन न्यूक्लियस कैसे निकालोगे? न्यूक्लियस पे क्या चार्ज होगा? चार्ज ऑन न्यूक्लियस कैसे निकालोगे? न्यूक्लियस में क्या होता है? न्यूक्लियस के अंदर कौन कौन से लोग होते हैं? न्यूक्लियस के अंदर कौन कौन से लोग होते हैं? प्रोटॉन होता है। प्रोटॉन का नंबर कितना होता है? जेड। इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन होता है, न्यूट्रॉन का कोई चार्ज तो है नहीं। प्रोटॉन का चार्ज कितना होता है? ये प्रोटॉन का नंबर हो गया। प्रोटॉन के ऊपर चार्ज कितना होता है? अगर इलेक्ट्रॉन के रिस्पेक्ट में देखें, अगर इलेक्ट्रॉन का माइनस ई है तो प्रोटॉन का कितना होता है? प्लस ई। तो चार्ज ऑन न्यूक्लियस हमेशा याद रखिएगा प्लस जेड इंटू ई आता है। न्यूक्लियस के ऊपर कितना चार्ज होगा? Plus Z into E, plus Z into E. Charge on nucleus क्या होगा? प्लस जेड ई। कितना हो जाएगा? प्लस जेड ई हो जाएगा। न्यूक्लियस पे कितना चार्ज होगा? Plus Z E. Z क्या है? एटॉमिक नंबर। ई क्या है sir? Charge on nucleus, charge on one proton, one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। ये देखिएगा इसको जो फोर्स इधर अट्रैक्ट कर रहा है कुलम्बिक फोर्स, उसकी वैल्यू सर दो चार्जेस की पहले, दो चार्जेस के बीच में जो ये देखिएगा दो चार्जेस हैं अगर Q1 और इधर Q2, तो इनके बीच में अगर R distance है तो सर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कितना लगता है, K Q1 Q2 by R square. अगर मैं पूछूँ पोटेंशियल एनर्जी इनके बीच में कितना लगता है तो that will be K Q one Q two by R. Sir ये अपने पास K Q one Q two by R लग जाएगा, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, K Q one Q two by R हो जाएगा। फोर्स कितना होगा, K Q one Q two by R square. Potential energy क्या हो जाएगी, K Q one Q two by R. Sir देखिएगा charge on nucleus, charge on nucleus क्या होगा, plus Z into E. Sir देखना ये जो पॉस्टुलेट है भाई साहब जो इसने तुक्का मारा, यही तुक्का प्रूव करेंगे हम लोग कल जाके, आज भी प्रूव नहीं कर पाएँगे, कल प्रूव कर पाएँगे। थर्ड पॉस्टुलेट क्या बोला, इसने बोला कि भाई साहब ये सब चीजें तो आपको पहले बता चुका हूँ मैं कि टेंजेंशियल वेलोसिटी या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ये देखेंगे सर इसके ऊपर चार्ज कितना है, Z into E into E. तो सर हमने क्या पढ़ा, Coulombic force, Coulombic force is equals to, Coulombic force is equals to centrifugal force, Coulombic force is equals to centrifugal force. अगर मैं इसकी बात करूँ कुलम्बिक फोर्स, कुलम्बिक फोर्स कितना हो जाएगा सर, न्यूक्लियस पे कितना चार्ज है जेड ई, बाहर कितना चार्ज है इलेक्ट्रॉन का minus E upon R square, that is equals to M mass of electron V square upon R हो जाएगा। तो सर पहला तो बहुत सिंपल सा हो गया, पहला पॉस्टुलेट तो बहुत सिंपल सा हो गया, पहला पॉस्टुलेट बहुत सिंपल सा था। सर सेकंड पॉस्टुलेट, ये बात तो किसने बात कर ली थी, ये बात तो रदरफोर्ड ने भी कर ली थी। इसने जो तुक्का मारा ना पोर्स ने थर्ड वाला, ये बहुत सही था। इसने क्या बोला कि सर जितने ऑर्बिट्स में एंगुलर मोमेंटम जो होगा इलेक्ट्रॉन्स का किसी ऑर्बिट में, वो हमेशा इंटीग्रल मल्टीपल होगा, वो हमेशा इंटीग्रल मल्टीपल होगा h upon two पाई के। मतलब sir integral multiple of h upon two pi, h upon two pi को ही हम लोग क्या लिख देते हैं, बार बार ना लिखना पड़े h बार लिख देते हैं, h बार लिख देते हैं। तो इसने बोला कि जितना एंगुलर मोमेंटम होगा M V R is nothing N H upon two pi, जिस भी ऑर्बिट में रहोगे, ये एक तुक्का इसने मारा, और ये तुक्का बस तुक्का था भाई, इसको कोई प्रूव नहीं था इसका, इसके बाद इसका प्रूव नहीं था। इसने बोला भाई मैं मान लेता हूँ क्योंकि मैंने ऑब्जर्व करा है, मैंने ऑब्जर्व करा है, बाकी आप मैथमेटिकली प्रूव कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। देखो कुछ चीज़ें हम मान लेते हैं, जैसे साइंस में ना दो तीन तरीके होते हैं, एक तो मतलब मान लिया कि भाई ये मैंने मान लिया, ठीक है, आपको प्रूव करना आप कर लो। जैसे ब्लैक होल थ्योरी है तो ब्लैक होल थ्योरी अपने पास मान लिया गया कि हाँ भाई ऐसा होता है, लोग प्रूव करने में लगे पड़े हैं, लगे पड़े हैं कि हाँ रियलिटी में कब होगा, क्या होगा, कैसे होगा, ये चीज़ें प्रूव की जाती हैं, ठीक है। तो वैसे ही इन्होंने मान लिया, एज्यूम कर लिया, बोला कि भाई मुझे सपने में आया, मैंने देख लिया, सपने में नहीं आया, एक्चुअली कैलकुलेशन थोड़ा बहुत देख रहे थे कि हाँ यार बार बार ऐसा आ रहा है, तो M V R is equals to क्या कर लिया, N H upon two pi. ये एम वी आर क्या होता है, angular momentum, N H upon two pi. ये इन्होंने सेकंड पॉस्टुलेट मान लिया, ये दोनों चीजें ले ली, ये दोनों चीजें ले ली। अब इन दोनों के ऊपर, अगर इन दोनों के ऊपर बात करूँ, देखना ध्यान से, M V R is equals to N H upon two pi, where N is, N is number of orbit और नंबर ऑफ ऑर्बिट, और ये ऑर्बिट का नंबर कभी फ्रैक्शन नहीं होता, एन हमेशा क्या होगा, ऑलवेज इंटीजर, हमेशा क्या होगा? इंटीजर होगा। तो पहला ये मान लिया, दूसरा सर ये पढ़ लिया के जेड ई ई, ये न्यूक्लियस का charge K Z E into E upon R square that is equals to M V square by R हो जाएगा। सर ये भी हमने पढ़ लिया। अब इन दोनों को यूज करके ध्यान से देखिएगा, इन दोनों को यूज करके मैं क्या करने वाला हूं। बोर्स मॉडल ने क्या बोला? बोर्स ने बोला कि भाई इन दोनों को यूज करके तुम दो रिजल्ट निकाल सकते हो, दो रिजल्ट निकाल सकते हो। कौन कौन सा, ध्यान से सुनिएगा, दो रिजल्ट क्या क्या निकल के आएगा। Result of, result of Bohr's calculation. Bohr's ने इनके ऊपर कैलकुलेशन करी और इसके ऊपर इन्होंने रिजल्ट निकालना शुरू किया। ध्यान सुनिएगा, मैंने रिजल्ट पहले बताया था, रेडियस ऑफ एनथ ऑर्बिट, इसलिए बता रहा हूं क्योंकि भाई आगे जाके आपको बार-बार ये चीजें मिलेंगी। रेडियस ऑफ एनथ ऑर्बिट, इसको आर एन से रिप्रेजेंट करेंगे and that will be 0.53 N square upon Z. ये क्या होगा? एंगस्ट्रॉम, या फिर 52.9 या 52 पॉइंट या 52.9, 53 लिख दो इसी को, N square by Z picometre. ये रेडियस निकल के आता है पीकोमीटर। ये क्या आ गया? पीकोमीटर। अगर मैं पहला रिजल्ट ये देखूं, सेकंड रिजल्ट जो निकल के आता है यहां से, कोई पूछेगा तो मैं डेरिवेशन ही बता सकता हूं, बता भी दूंगा एक दो, लेकिन यार उतने की जरूरत है नहीं। Velocity of nth orbit, velocity of electron in nth orbit, अगर एनथ ऑर्बिट की बात की जाए तो वेलोसिटी किसकी इक्वल आएगी, तो देखना वेलोसिटी वी एन से रिप्रेजेंट करेंगे एंड that is 2.18 10 की power minus six Z by N, Z by N metre per second. ये दोनों रिजल्ट आपको ध्यान रखने हैं, ये दो रिजल्ट आपको ध्यान रखने हैं, ये दो रिजल्ट आपको ध्यान रखने हैं कि रिजल्ट्स ऑफ ये वाला, ये दोनों रिजल्ट आपको ध्यान रखने हैं। सबसे पहला रिजल्ट ये आया, कैसे आया? अब भाई किसी को लगता हो ना सर मुझे डेरिवेशन करनी है, तो ले भाई कहाँ से कर दे, ये देख, इससे मैं आर की वैल्यू क्या निकाल दूंगा सर, देखना आर से आर गया, आर की वैल्यू क्या निकल के आ गई, K Z E square upon M V square आ जाएगा, आर आ जाएगा। यहां से आर की वैल्यू निकालोगे तो यहां से आर की वैल्यू क्या आ जाएगी सर, आर की वैल्यू यहां से क्या आ जाएगी, N H upon two pi M V आ जाएगा। सर are दोनों इक्वल कर दें तो यहां से K Z E square upon M V square, M V square. अब डेरिवेशन आप जितना करना चाहो कर लीजिए। सर are की वैल्यू दोनों साइड क्या होगी, इक्वल होगी two pi M V. Sir mass से मास गया, वी से वी गया, मी से वी गया। सर यहाँ देख लीजिए वेलोसिटी की वैल्यू कितनी आ गई, two pi K Z E square upon N into H. Sir ये सारे कांस्टेंट को एक साथ रख दीजिए, ये सारे कांस्टेंट को एक साथ रख दीजिए तो वेलोसिटी जो होगी वो कौन सा वेरिएबल होगा, एटॉमिक नंबर और ऑर्बिट ही तो वेरिएबल होगा, बाकी सारे कांस्टेंट आ जाएँगे। के क्या होता है, डाई इलेक्ट्रिक को अपने बस, के क्या होता है one by four pi epsilon naught, E क्या है चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन उसका स्क्वायर, एच क्या है Planck's quantum theory, Planck's quantum number, Planck's constant, two pi क्या है कांस्टेंट है, तो ये सारा कांस्टेंट आप रख दीजिए, सारे कांस्टेंट की वैल्यू रख दीजिए, वेलोसिटी ऑफ एनथ ऑर्बिट आ जाएगा, वेलोसिटी ऑफ एनथ ऑर्बिट आ जाएगा, तो वेलोसिटी यहाँ से एनथ ऑर्बिट का ये आ गया। अब कोई बोले रेडियस भी बता दो, भाई निकाल लो सब कुछ, अब आप सबकी वैल्यूज पुट कर दीजिए, निकाल दीजिए, डेरिवेशन करनी। अब आर को बोले सर are की वैल्यू बताओ, अबे भाई पुट करके निकाल दे, वेलोसिटी की वैल्यू यहाँ पुट करना, सब कुछ अपने आप कैंसिल हो जाएगा, निकाल दोगे उसको भी, ठीक है। जेड बाई एन ये भी कर देना कि sir mass of electron, radius भी ऐसे ही निकल के आ जाएगा। रेडियस निकालने जाएँगे तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, N H upon two pi M V है, N H upon two pi M V है। जैसे मन करे, ये देखो ना आर की वैल्यू क्या पुट कर दूँ, के जे डी स्क्वायर, हटाओ इससे पुट कर, आर की value N H two pi M, V की वैल्यू कितनी पुट कर दूँ, वी की वैल्यू क्या पुट कर दूँ, two pi K E square upon H, और ये क्या हो गया जेड बाई एन, यही होगा सर। ये कांस्टेंट ऊपर चला गया, आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, N square H square two pi, ये एन और एच ऊपर गया तो N square two pi four pi square लिख देता हूँ, two pi into two pi तो four pi square M K E square upon Z, या फिर हम बोल सकते हैं आर की value H square four pi square M K E square, ये कितना हो जाएगा Z by N square by N square by Z, ये कितना हो जाएगा, रेडियस की बात ऐसी आ जाएगी, रेडियस ऐसे निकल जाएगा। तो भाई अब तुम्हें ना उतना डेरिवेशन नहीं करना, तुम बस इतना जान जाओ कि रेडियस जो होता है, रेडियस जो होता है, रेडियस जो होता है बोर्स ऑर्बिट में, रेडियस जो होगा directly proportional to N square by Z, मतलब R one by R two का radius, R one by R two का ऑप्शन लेंगे तो N square by N square by Z करेंगे। ध्यान से देखिएगा, फर्स्ट का N square by Z, second का एन स्क्वायर बाई जेड कर देंगे, हो गया। रेडियस के बारे में इतना जान जाओ। सर वेलोसिटी बोला गया तो velocity sir Z by N, अगर दो लोगों की वेलोसिटी का रेशियो लेना है तो आप हमेशा जेड बाई एन का रेशियो ले लीजिएगा, दोनों के जेड बाई एन का रेशियो ले लीजिएगा, दोनों के जेड बाई एन का रेशियो ले लीजिएगा। रेडियस आ गया, अब रेडियस आ गया तो याद रखिएगा सर्कुलर पाथ है, सर्कुलर पाथ है, सर्कुलर पाथ का सरकमफ्रेंस क्या आता है?
रेडियस का जो ऑर्डर है, सरकमफ्रेंस क्या आता है? टू पाई are. तो सर सरकमफ्रेंस की अगर बात करें तो सरकमफ्रेंस भी किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा? सर रेडियस के, और रेडियस किसके होगा? Sir N square by Z. तो सर सरकमफ्रेंस का भी ऑर्डर कोई पूछेगा एन स्क्वायर बाई जेड। अरे भैया देख लो अपने पास, कोई पूछ दे टाइम पीरियड बताओ, टाइम पीरियड बताओ, तो टाइम पीरियड क्या होगा? सर डिस्टेंस कितना होगा? Circumference divided by velocity. Time period यही होगा ना कि सर एक, एक इसको सर्कल करने में कितना लग रहा है, यही होगा टाइम, यही होगा शायद, यही होगा ना टाइम, यही होगा कि सर इसको, इसको कंप्लीट करने में कितना लग रहा है, यही होगा सरकमफ्रेंस अपॉन वेलोसिटी। सरकमफ्रेंस की वैल्यू, टाइम पीरियड क्या हो जाएगा sir? Two pi R upon velocity, nth term, nth, nth. Sir time period देखिएगा, टाइम पीरियड किस पे डिपेंड करेगा? आर की R upon V, R upon V, R upon V. Radius किस पे डिपेंड करता है? N square by Z. Time period किस पे डिपेंड करेगा? आर अपॉन we. Are किस पे डिपेंड कर रहा है? N square by Z, N square by Z. Velocity किस पे डिपेंड कर रही है? Z by N. Sir देखिएगा time period directly proportional to N cube upon Z square आ गया। टाइम पीरियड किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? N cube upon Z square आ गया, N cube upon Z square आ गया, पक्का। और फ्रीक्वेंसी क्या होता है? Inversely proportional to one upon time period, तो फ्रीक्वेंसी जो होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा? Z square upon N cube हो जाएगा। फ्रीक्वेंसी जो होगी directly proportional to Z square upon N cube हो जाएगी। फ्रीक्वेंसी जो होगी directly proportional to Z square by N cube हो जाएगी, Z square by N cube हो जाएगा। बस, तो आपको रेडियस का पता है सर, एक रिजल्ट याद रखिए, रेडियस और वेलोसिटी अगर पता है तो उसी से आप सरकमफ्रेंस भी निकाल सकते हैं, थर्ड ऑप्शन, और उसी से आप टाइम पीरियड भी निकाल सकते हैं, और उसी से आप चाहें तो फ्रीक्वेंसी भी रिलेट कर सकते हैं। एक ही चीज याद रखना है बस, ये दोनों फॉर्मूले, ये दोनों फॉर्मूले याद रखिएगा। कहां से आए? पहले दो पोस्टुलेट से, पहले तीन पोस्टुलेट से हमने क्या करे, ये दोनों फॉर्मूले निकाल दिए, रेडियस का निकाल दिया, ये निकाल दिया, वो निकाल दिया, ये सब देख लो पक्का। अभी इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ पोस्टुलेट्स और हैं, कुछ पोस्टुलेट्स और हैं। चलिए पहले ये बताइए, अभी आपने पढ़ा एंगुलर मोमेंटम जो होता है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? Integral multiple of h upon two pi. Sir देखेंगे कौन सा परमिसिएबल वैल्यू नहीं होता है, कौन सा परमिसिएबल वैल्यू नहीं होगा। यहां पर n की वैल्यू हमेशा क्या होगी? ऑलवेज इंटीजर होगा। n की वैल्यूज हमेशा क्या होंगी? ऑलवेज इंटीजर होंगी। n की वैल्यू हमेशा क्या होगी? ऑलवेज इंटीजर होगा, हमेशा इंटीजर होगा। कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे सर? 1.5 को क्या लिख सकते हैं सर? थ्री बाई टू लिख सकते हैं क्या, h अपॉन पाई, और three h upon two pi लिख सकते हैं, three h upon two pi लिख सकते हैं। ये देखिएगा zero point one by two h upon pi लिख सकते हैं, और इसी को one times h upon one times h upon two pi कर सकते हैं। सर 1.25 है, इसको क्या लिखेंगे? Five by four h upon pi, h upon pi.
सर इसको क्या लिखेंगे, five upon two H upon two pi. देखना क्वेश्चन को देखने का तरीका देखो, ये जो वैल्यू है ना ये अपने पास एक्सेप्टेबल नहीं है। जिन लोगों ने ये ऑप्शन टिक करने का सोचा है वो गलत कर रहे हैं। एच अपॉन टू पाई का, एच अपॉन पाई का नहीं बोला था इंटीग्रल मल्टीपल भाई, एच अपॉन पाई का थोड़ा ना बोला था। हमने क्या बोला था, एच अपॉन टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल होना चाहिए था, एच अपॉन टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल होना चाहिए था। तो सर ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है सर देखिएगा, ये गलती से मत टिक कर दीजिएगा, एक ही पॉसिबल है, not permissible है सर ये वाला। क्यों? क्योंकि एच अपॉन टू पाई का integral multiple one three two point five, sir ये नहीं होगा, सी नहीं होगा, पक्का हो जाएगा सर, श्योर हो। चलो फोर्थ पॉस्टुलेट देखिएगा, देखो रेडियस आ गया, वेलोसिटी आ गई। अब देखिएगा फोर्थ पॉस्टुलेट क्या बोलता है। फोर्थ पॉस्टुलेट ये बोलता है कि भैया जो गलती रदरफोर्ड ने करी थी ना, वो गलती बोर्स नहीं करने वाला। बोर्स ने बोला सुनो, हमें ये भी पता है इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन ना अपनी एनर्जी पर रिवॉल्व नहीं करता। एक्चुअली यहां पर क्या होता है, न्यूक्लियस है, इसके अराउंड क्या होते हैं सर, ये ना ऑर्बिट्स होते हैं, जिनको हम पहले ऑर्बिट को के एल एम एन ओ ऐसे ऑर्बिट बोल देंगे। और पता है इलेक्ट्रॉन की एनर्जी नहीं होती, एक्चुअली इस रास्ते की एनर्जी होती है, इस रास्ते की एनर्जी होगी। जैसे इसकी एनर्जी ई वन है, इसकी एनर्जी ई टू है, इसकी एनर्जी ई थ्री है, इसकी एनर्जी ई फोर है, इसकी एनर्जी ई फाइव है। मतलब इस रास्ते पे जो भी होगा ना, इलेक्ट्रॉन हो छोड़ो कोई और भी होगा, तो उसकी एनर्जी ई वन होगी। मतलब इलेक्ट्रॉन की अपनी एनर्जी नहीं है, वो रास्ते पे, उस रास्ते पे जाएगा तो उसकी एनर्जी इतनी हो जाएगी। मतलब अगर यहाँ इलेक्ट्रॉन है तो ई वन है, यहाँ होगी तो ई टू होगी, यहाँ होगी तो ई थ्री होगी। मतलब यहाँ से यहाँ जाएगा तो इलेक्ट्रॉन के अंदर जो इलेक्ट्रिक लूज होगी वो रेडिएशन के फॉर्म में होगी या एब्जॉर्ब होगी रेडिएशन के फॉर्म में। क्योंकि भाई रास्ते पे अपने, जैसे मैं बोलूं कि मैं मतलब मान लो घर पे छत पे चढ़ रहा हूं, तो मैं क्या कर रहा हूं भाई, मेरी मान लो पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालोगे, ग्राउंड पे खड़ा हूं तो हाइट क्या हो जाएगा zero, M G H, M G H पता है ना, एम जी एच क्या हो जाता है हाइट पे, मतलब ग्राउंड पे खड़ा हूं तो जीरो। जैसे जैसे छत पे चढ़ता जाऊंगा, फर्स्ट फ्लोर पे जाऊंगा थोड़ी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ी, सेकंड फ्लोर पे जाऊंगा और एनर्जी बढ़ी। इसका मतलब क्या, मेरी एनर्जी थोड़ा ना बढ़ी, मैं वहां पहुंच गया तो उसके कारण मेरे अंदर इतनी एनर्जी आ जाएगी, फिर उसके ऊपर गया तो और ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी, उसके ऊपर गया तो और ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी। सिमिलरली इलेक्ट्रॉन के साथ होता है। इसने बोला क्या कि भाई साहब जो orbits in which electron can revolve are known as stationary orbit, because in this orbits energy of electron is always constant. इसने बोला कि एनर्जी लूज नहीं करेगा, एक्चुअली अपनी एनर्जी होती तो लूज करता ना, ये तो उस रास्ते की एनर्जी है, जब तक उस रास्ते पर रहेगा उतनी एनर्जी रहेगी ही रहेगी उसकी। तो ये इसका फोर्थ पॉस्टुलेट, इसने रदरफोर्ड वाली गलती नहीं करी। और फिफ्थ पॉस्टुलेट में क्या बोल दिया कि सर हर एक ऑर्बिट के पास कुछ फिक्स्ड अमाउंट ऑफ एनर्जी है, डेफिनेट अमाउंट ऑफ एनर्जी है, हर एक ऑर्बिट के पास कुछ डेफिनेट अमाउंट ऑफ एनर्जी है, और इसी एनर्जी को हम लोग क्या बोल देते हैं, एनर्जी लेवल्स बोल देते हैं। इसी ऑर्बिट्स को, these orbits are known as energy levels, जिनको हम लोग बोल देंगे। और ये कहां से कहां चलेंगे देख लो, E one, E two, E three, E four, E five बना दो।
तो E one, E two, E three, E four, E five ऐसे करके ऑर्बिट बनाएँगे। तो ये ध्यान रखिएगा, जब भी आपको बोला जाए तो ये ध्यान से सुन लेना अपने पास। फोर्थ पॉस्टुलेट, फिफ्थ पॉस्टुलेट क्या है? फिफ्थ पॉस्टुलेट क्या है कि सर हर एक, दोनों के दोनों का मतलब क्या है कि सर हर एक के पास ऑर्बिट होगा और ऑर्बिट की अपनी एनर्जी होगी, इलेक्ट्रॉन की अपनी एनर्जी नहीं होगी। अब सिक्स्थ पॉस्टुलेट देखना, सिक्स्थ पॉस्टुलेट क्या कहता है? सर आप जब भी कोई बोले ना इलेक्ट्रॉन, जैसे पहले वाले में क्या होता कि मैक्सवेल ने बोला कि भैया इलेक्ट्रॉन ऐसे ऐसे घूमेगा ना तो एनर्जी लूज करेगा, जाके न्यूक्लियस में मर्ज हो जाएगा। इसने बोला सुनो, अब की बार इलेक्ट्रॉन की एनर्जी ही नहीं है, उस रास्ते की एनर्जी, जब तक इलेक्ट्रॉन उस रास्ते पे रहेगा उसकी उसकी, उसकी उतनी एनर्जी रहेगी, जैसे किसी और में जाएगा एनर्जी या तो एब्जॉर्ब करेगा या फिर एमिट करेगा। तो सिक्स पॉस्टुलेट क्या कहता है, ध्यान सुनना, सिक्स पॉस्टुलेट क्या कहता है कि एनर्जी जो होगी एब्जॉर्ब या एमिट होगी in the form of photons, और ये तभी हो सकता है जब इलेक्ट्रॉन क्या करे, जंप करे one orbit to one stationary state to another state. मतलब ये तभी एनर्जी ट्रांजिशन हो सकता है जब एनर्जी या तो एब्जॉर्ब होगी। ऑब्वियस है एनर्जी कहां से, देखो सर जैसे जैसे ऊपर जाते हैं ना एनर्जी बढ़ती है, तो ऑब्वियस है जैसे जैसे ऊपर से नीचे से ऊपर जाएंगे एनर्जी क्या करनी पड़ेगी, एब्जॉर्ब करनी पड़ेगी। तो एनर्जी एब्जॉर्ब होती है, energy is absorbed when electron jumps from inner to outer orbit, और उल्टा आएंगे तो क्या हो जाएगा। तो इसने बोला भाई साहब सुनो ना, देखो यहां पर लोअर एनर्जी लेवल है और ये हायर एनर्जी लेवल है, लोअर एनर्जी लेवल है और ये हायर एनर्जी लेवल है, तो यहां पर सर ये यार इसको क्यों लिख दिया, ये हायर एनर्जी लेवल है, लोअर एनर्जी लेवल है और हायर एनर्जी लेवल है। इस केस में देखोगे तो इस केस में क्या बोला जाएगा, देखो अगर मुझे इलेक्ट्रॉन को लोअर एनर्जी से हायर एनर्जी पे लेके जाना है तो सर एनर्जी यहां क्या करनी पड़ेगी, एनर्जी यहां क्या होगी, एनर्जी यहां क्या होगी, एब्जॉर्ब होगी क्या, एनर्जी यहां क्या होगी, एब्जॉर्ब होगी क्या। और अगर ऊपर से नीचे आना है, ध्यान से देखिएगा, अगर ऊपर से नीचे आना है सर हायर से लोअर पे आएंगे तो इधर क्या होगा, एनर्जी क्या होगी, रिलीज होगी क्या, इधर क्या होगी, एनर्जी क्या होगी, रिलीज होगी क्या, एनर्जी क्या होगी, रिलीज होगी पक्का। तो देख लो इधर से जाते टाइम लोअर से हायर जाना है तो ऑब्वियस एनर्जी एब्जॉर्ब करोगे नीचे से इधर, तो इलेक्ट्रॉन्स के केस में यही चलेगा। इसने बोला सुनो, इलेक्ट्रॉन्स की अपनी एनर्जी नहीं होती, इलेक्ट्रॉन्स के कारण या ऑर्बिट की अपनी एनर्जी होती है। जब भी इलेक्ट्रॉन इधर से उधर जाएगा एनर्जी गेन करेगा या लूज करेगा in the form of radiation, in the form of radiation. Sir किसने बोल दिया कि इलेक्ट्रॉन की अपनी एनर्जी किस तरह से निकालते हैं, कैसे होती है ये एनर्जी, ध्यान से सुनिएगा। एनर्जी तीन कंपोनेंट में होती है। एक अपने पास कौन सी होती है सर, पहले होती है पोटेंशियल एनर्जी, ध्यान सुनिएगा, पोटेंशियल एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी ये पता है क्या होता है, देखो ये न्यूक्लियस है, इसके ऊपर कितना चार्ज है जेड ई, बाहर क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन घूम रहा है सर, इसका रेडियस मान लो अपने पास आर एन, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, तो सर के जेड ई ये क्या हो गया? माइनस ई अपॉन are. तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है? Minus K Z E square upon R, minus K Z E square upon R. Sir किसने बोला काइनेटिक एनर्जी बताइए, तो काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी? ध्यान सुनिएगा, काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी? तो सर काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है? ध्यान सुना, half M V square, mass of electron into velocity का square, half M V square, half M V square. Sir half M V square कैसे लिखें, इन दोनों में कैसे रिलेट करें? याद करना, अभी थोड़ी देर पहले लिखा था सर, फर्स्ट पॉस्टुलेट यही था, फर्स्ट पॉस्टुलेट यही था। एम वी स्क्वायर की वैल्यू क्या लिख सकते हैं आप? K Z E square upon R होगा क्या? फ्रॉम फर्स्ट पॉस्टुलेट आप लिख सकते हैं। देखिएगा काइनेटिक एनर्जी आपकी क्या आएगी? हमेशा पॉजिटिव आएगी, ये देख लीजिए। सर काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई? One by two K Z E square by R. Potential energy और काइनेटिक एनर्जी देख लो, पोटेंशियल एनर्जी हमेशा क्या रहेगी? इलेक्ट्रॉन की नेगेटिव, और काइनेटिक एनर्जी क्या है अपने पास sir? One by two positive. अब इन दोनों एनर्जी को सम कर देंगे तो टोटल एनर्जी आ जाएगी, टोटल एनर्जी आ जाएगा। कैसे निकालोगे? टोटल एनर्जी क्या हो गया? इन दोनों का सम कर दो सर, माइनस के जेड ई स्क्वायर। चलो सोचो एक बार, कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, मैग्नीट्यूड वाइज कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है? सर ये के जेड ई स्क्वायर का हाफ है और ये क्या है सर? हाफ नहीं है, माइनस वन टाइम्स है। तो देख लो अपने पास सर टोटल एनर्जी क्या होगी, ज़्यादा आ जाएगी, माइनस ये माइनस में ही आएगी, और ये क्या आएगा? टोटल एनर्जी ये आएगा। Sir potential energy, total energy ध्यान से देख लीजिएगा। सर मैं यहां लिख सकता हूं kinetic energy is nothing minus of total energy. अब एग्जाम हॉल में ये सब क्वेश्चन भी आ सकते हैं, काइनेटिक एनर्जी और टोटल एनर्जी का जो रेशियो लेंगे वो कितना हो सकता है? Minus one. Sir total energy, total energy, kinetic energy, potential energy, आपकी मर्जी है, आप जितना रटना चाहे रट सकते हैं, नहीं तो आपको अभी आपके सामने प्रूव कर रहा हूं, डेरिवाइव डिराइव आपके सामने हो रहा है। टोटल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी आपके सामने है, देख लीजिए, kinetic energy is nothing minus of total energy. किसने बोला sir potential energy upon kinetic energy कर दे तो करिए, potential energy upon kinetic energy क्या होगा? माइनस टू होगा क्या? कैसे सर? This upon this करेंगे, ये टू कहाँ चला जाएगा? ऊपर, नेगेटिव तो नेगेटिव ही रहेगा ना, तो potential energy upon kinetic energy क्या रहेगा? टू। किसने बोला sir potential energy upon total energy कर दीजिए, potential energy upon total energy, this upon this, this upon this, sir minus minus cancel, K Z E square cancel, ये कितना हो जाएगा? Two times. Potential energy is nothing, two times total energy, potential energy is nothing, two times total energy, potential energy is nothing, two times total energy. तो आपको डायरेक्ट या तो रिजल्ट पूछ लिया जाएगा या ये पूछ लिया जाएगा, या तो रिजल्ट पूछ लिया जाएगा या ये पूछ लिया जाएगा। अच्छा ये तो हो गया इसका मतलब, ठीक है डेरिवेशन।
किसने पूछा sir exact energy of first orbit निकालनी हो तो, एनर्जी ऑफ सेकंड ऑर्बिट निकालनी हो तो, जैसे आप radius of first orbit, radius of second orbit ये सब बता रहे थे, अभी आप थोड़ी देर पहले रेडियस का बता रहे थे कि रेडियस ऑफ एनथ ऑर्बिट ऐसा आएगा, radius velocity of nth orbit ऐसे आएगा। अगर सिमिलरली कुछ ने पूछ दिया एनर्जी का बताओ, एनर्जी की एग्जैक्ट वैल्यू बताओ, तो एनर्जी की एग्जैक्ट वैल्यू कितनी आएगी, तो ध्यान सुनना, energy for of nth orbit, इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं ई एन से, and that is minus thirteen point six Z square by N square electron volt. Electron volt अभी थोड़ी देर पहले ही बताया, electron volt is also unit of energy. Electron volt क्या है? यूनिट ऑफ एनर्जी है, minus thirteen point six Z square upon N square electron volt. या फिर अगर मैं इसको जूल्स में लिखना चाहता हूं, टेन की power minus eighteen Z square upon N square joules, ये आ जाएगा। एनर्जी ऑफ एनथ ऑर्बिट क्या आ जाएगा? एनर्जी ऑफ एनथ ऑर्बिट ये आ जाएगा। अब अगर आप वैल्यू निकालना चाहते हो तो यहां पर ये आ जाएगा। मतलब अगर कोई बोले हाइड्रोजन एटम के लिए, तो ध्यान सुनिएगा, हाइड्रोजन एटम के लिए हमेशा याद रखिए, किसी के लिए भी हाइड्रोजन एटम से एग्जांपल ले रहा हूं क्योंकि हाइड्रोजन एटम ही होता है बोर्स मॉडल के लिए, तो ई वन की वैल्यू बोला जाए सर हाइड्रोजन एटम के लिए जेड की वैल्यू कितनी है वन, ई वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी sir minus thirteen point six. First orbit है हाइड्रोजन, सेकंड ऑर्बिट निकालने जाएंगे sir minus thirteen point six upon four, minus three point four. E three की वैल्यू बात करें, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकाल रहा हूं, ई थ्री की बात करूं तो सर देख लीजिए minus thirteen point six upon nine. Sir देख लीजिए फर्स्ट ऑर्बिट का फोर, फर्स्ट ऑर्बिट का एन स्क्वायर पे डिपेंड करता है, एन का स्क्वायर करते चले जाइए, कितना हो जाएगा माइनस वन पॉइंट एट फाइव आ जाएगा। यही होगा sir minus thirteen point six divide by nine, minus one point कितना आ गया, हाँ वन पॉइंट कितना आ जाएगा, वन हो गया ना, तो फोर फोर, अरे यार गड़बड़ हो गया, माइनस कितना आ जाएगा, अरे यार क्या हो गया, thirteen four four one point five one ना, माइनस वन पॉइंट फाइव आ जाएगा, minus five one electron volt. E four की वैल्यू निकालने जाएंगे तो ई फोर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, minus thirteen point six upon sixteen, minus zero point eight five electron volt आ जाएगा। ई फाइव की वैल्यू निकालने जाएंगे, ऐसे निकालते चले जाइए, minus thirteen point six twenty five. Sir एक टाइम आएगा इन्फिनिटी पे कितनी और एनर्जी हो जाएगी, इन्फिनिटी पे कितनी एनर्जी होगी, जीरो। इन्फिनिटी पे कितनी एनर्जी होगी, जीरो। इन्फिनिटी पे कितनी एनर्जी होगी, जीरो। ध्यान से देख लो, जेड की वैल्यू वन है, हाइड्रोजन एटम के ही एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। मैं एक बात लिखना चाह रहा हूं यहां पर, जैसे जैसे नंबर ऑफ ऑर्बिट इंक्रीज कर रहा है, नंबर ऑफ ऑर्बिट इंक्रीज कर रहा है, ऑर्बिट इंक्रीज कर रहा है, क्या आप बता सकते हैं ऑर्बिट इंक्रीज कर रहा है, एनर्जी की वैल्यू क्या हो रही है, सर एनर्जी क्या हो रही है? इंक्रीज कर रही है। सर निगेटिव में minus thirteen point six is less than minus three point four, negative में तो कम ही होती है ना भाई साहब। एनर्जी क्या हो रही है? एनर्जी इंक्रीज कर रही है। तो जैसे जैसे दूर जाते हैं न्यूक्लियस से जितना दूर जाते हैं आपकी एनर्जी बढ़ती है। और एक चीज और, एनर्जी क्या हो जाती है? इंक्रीज कर रही है। लेकिन एक चीज दिखाइएगा, एनर्जी गैप जो होगा वो क्या कर रहा है? एनर्जी गैप ये देखिएगा, पहले में कितना एनर्जी गैप है सर? 10.2 का। दूसरे में कितने का गैप है सर? 1.9 का। दूसरे तीसरे में कितने गैप है? और कम हो गया। मतलब एनर्जी गैप क्या हो जाएगा? डिक्रीज होगा। जैसे जैसे आप आगे जाएँगे एनर्जी तो बढ़ेगी, नंबर ऑफ ऑर्बिट बढ़ाएँगे एनर्जी बढ़ जाएगी, लेकिन एनर्जी गैप क्या होता जाएगा? डिक्रीज होता जाएगा। एनर्जी गैप क्या हो जाएगा? डिक्रीज हो जाएगा। मतलब तुमसे कोई पूछ दे सबसे ज्यादा एनर्जी का रिक्वायरमेंट या एनर्जी एब्जॉर्ब कब होगी? जब फर्स्ट से सेकंड या सेकंड से फर्स्ट में जाएँगे। क्योंकि यहाँ से यहाँ जाएँगे, यहाँ देखो, यहाँ पर सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट सर पहले स्टेप लेने में होती है, दूसरा स्टेप लेना बहुत आसान सा हो जाता है, तीसरा स्टेप और आसान सा हो जाएगा। आगे जितना आगे बढ़ेंगे एनर्जी गैप क्या हो जाएगा? कम होता जाएगा। एनर्जी गैप क्या होती जाएगी? कम होती जाएगी। जैसे जैसे नंबर ऑफ ऑर्बिट बढ़ेगा एनर्जी इंक्रीज होगी, एनर्जी गैप क्या होगा? डिक्रीज होगा। सर धीरे धीरे आपका, तो कोई बोले ना सबसे ज्यादा मैक्सिमम जो एनर्जी गैप आता है पहले और दूसरे ऑर्बिट में, फिर दूसरे तीसरे में, फिर तीसरे चौथे में, ऐसे करके, क्योंकि जैसे जैसे आगे जाएँगे एनर्जी क्या होती जाएगी? कम। सर एक बात बताइए, at n is equals to infinity, infinity पे आपकी एनर्जी बोल सकता हूँ मैक्सिमम होगी, एनर्जी क्या होगी? मैक्सिमम होगी, और वो किसके इक्वल होगी? जीरो। इन्फिनिटी पे जाने की प्रोसेस को क्या बोलते हैं? अगर आप इन्फिनिटी पे किसी को ले जा रहे हैं, इन्फिनिटी का मतलब क्या हो गया कि सर सामने वाले को आप क्या कर रहे हैं? आयनाइज कर रहे हैं। आयनाइजेशन एनर्जी बोल देते हैं। आयनाइजेशन एनर्जी मतलब ionization energy is nothing, energy required, energy given to electron to go at n is equals to infinity. एक बात बताओ, आयनाइजेशन एनर्जी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? कुछ नहीं, देखना ध्यान से, आयनाइजेशन एनर्जी का मतलब क्या हो जाएगा? ये देखिएगा, आयनाइजेशन एनर्जी का मतलब क्या होगा। आयनाइजेशन एनर्जी क्या होती है कि सर ऐसी एनर्जी जो आपको कहाँ लेके चले जाए? इन्फिनिटी पे। इन्फिनिटी पे आपकी एनर्जी कितनी होनी चाहिए? जीरो। मान लो इस बंदे को जाना है इन्फिनिटी पे, ध्यान सुनना, इस बंदे को जाना है इन्फिनिटी पे, फर्स्ट ऑर्बिट में है, जाना है कहाँ पे? इन्फिनिटी पे। कितनी एनर्जी दोगे कि इसकी एनर्जी जीरो हो जाए? कितनी एनर्जी दोगे कि इसकी टोटल एनर्जी जीरो हो जाए? कितनी दोगे? सर माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स है, इसको जीरो करना है तो कितना एनर्जी दे दोगे? सर प्लस दे दोगे। सर इसको दे, इसको जाना है, बोल रहा है कि सर इसको जाना है मुझे ना, इसको जाना है इन्फिनिटी पे, इन्फिनिटी पे जाना है, भाई कितना एनर्जी दोगे उसको, कितना दोगे कि वो सर वो जीरो हो जाए? सर प्लस में दे दो, जितना निगेटिव है उसी को प्लस में कर दो। तो आयनाइजेशन एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है वो एग्जैक्ट उसके अपोजिट चलता है। आयनाइजेशन एनर्जी किसी का निकालना है तो वो क्या करोगे सर, ये इस तरह से निकाल दोगे। आयनाइजेशन एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है एग्जैक्ट अपोजिट चलता है।
जो एनर्जी का फॉर्मूला होगा बस उसके ऊपर प्लस लगा दो, माइनस के बदले क्या लगा दो, प्लस लगा दो, यही क्या हो जाएगी, आयनाइजेशन एनर्जी का फॉर्मूला आ जाएगा। तो एनर्जी ऑफ हर एक ऑर्बिट का आप देख लीजिए, जैसे जैसे आप आगे जाएँगे एनर्जी और गैप क्या होता जाएगा, डिक्रीज होता जाएगा, एनर्जी गैप क्या होता जाएगा, डिक्रीज होता जाएगा। पक्का सार, सारे फॉर्मूले हो गए, सारी चीजें हो गई। एक काम करते हैं, थोड़े से इसके न्यूमेरिकल्स देखते हैं, न्यूमेरिकल्स देखते हैं कैसे कैसे टाइप के बोर्स ऑर्बिट पे कैसे न्यूमेरिकल्स आते हैं। तो भाई ये चलो न्यूमेरिकल्स देखते हैं, इसके कितने कौन कौन से न्यूमेरिकल्स आएँगे। जैसे ये एग्जांपल दिया, ध्यान सुनना, क्वेश्चन इस तरह का, 2023 का क्वेश्चन देखोगे एग्जैक्टली, 2022 का क्वेश्चन एग्जैक्टली इस टाइप का है। कैसे करते हैं इस टाइप के क्वेश्चन को मैं बता देता हूँ, आप एक बार फिर से वीडियो पॉज करके अटेम्प्ट कर लीजिएगा। कैसे करते हैं, लिखने का तरीका देखिए। Radius of first orbit of hydrogen की वैल्यू दी गई है x angstrom, radius of second orbit of lithium plus two, lithium plus two की एनर्जी क्या, उसकी वैल्यू निकालनी है, ये निकालना है। सर इसका सिंपल तरीका होता है, जिसको निकालना है ना उसको ऊपर रख दो, जिसको निकालना है उसको ऊपर रख दीजिए और जो दिया है उसको नीचे रख दीजिए। सर इससे क्या होगा, रेडियस किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था, एन स्क्वायर बाई जेड के, एन स्क्वायर बाई जेड के। तो sir radius of second orbit lithium का, तो एन क्या होगा, टू का स्क्वायर डिवाइड बाई लिथियम का जेड कितना होता है, थ्री डिवाइड बाई, सर यहां पर एन की वैल्यू क्या होगी, वन का स्क्वायर डिवाइड बाई वन। सर ये कितना आ गया, फोर बाई थ्री आ गया क्या सर, वन ही बाई वन, वन ही हो गया। Sir radius of second orbit of lithium plus two is nothing, four by three times radius of first orbit of hydrogen and that will be four by three into x angstrom, four by three into x angstrom. ये लो, ये आंसर आ जाएगा, B is the correct answer, ये B is the correct answer, B is the correct answer. ऐसे निकाल दो, ये ऐसे निकाल दो। कभी भी क्वेश्चन आता है, कभी भी क्वेश्चन आता है तो ऐसे अटेम्प्ट करो। जैसे अब इस क्वेश्चन को आप उस तरह से अटेम्प्ट कर सकते हो। एग्जैक्टली लिखो, जिसको निकालना है उसको ऊपर रखो, मतलब velocity of third orbit of क्या निकालना है, lithium plus two, third orbit of lithium plus two divide by velocity of first orbit of hydrogen. Sir velocity directly proportional to क्या था, जेड बाई एन था। तो सर यहां पर जेड कितना है, थ्री, एन कितना है थ्री, यहां जेड कितना है थ्री, वन, यहां पर वन। सर ये कितना आ गया, sir velocity of third orbit of lithium plus two is similar to velocity of hydrogen and that is v। इसका आंसर भी क्या आ जाएगा सर, एग्जैक्टली इक्वल आ जाएगा, एग्जैक्टली इक्वल आ जाएगा। अगला देखिएगा, सरकमफ्रेंस निकालना है। सरकमफ्रेंस भी कैसे फ्लक्चुएट करता है, सरकमफ्रेंस याद कीजिएगा रेडियस की तरह ही था क्या, सरकमफ्रेंस के लिए भी हमने क्या पढ़ा था कि सर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, रेडियस, और रेडियस किस पे डिपेंड करता है, N square by Z. Sir एक ही एटम है, मतलब सरकमफ्रेंस सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंड करेगा, एन स्क्वायर पे। Sir circumference of third upon circumference of second करेंगे तो सर यहां जेड का तो कोई लॉजिक नहीं बनता क्योंकि दोनों के लिए जेड क्या है, सेम है। तो सर सरकमफ्रेंस का रेशियो किस पे डिपेंड करेगा, सर एन के रेशियो के ऊपर डिपेंड करेगा। नाइन अपॉन क्या आ जाएगा, four. Circumference of third upon circumference of second orbit कितना आ जाएगा, नाइन is to four का रेशियो आ जाएगा। कितना आ जाएगा, नाइन is to four का रेशियो आ जाएगा, नाइन is to four का रेशियो आ जाएगा।
यहाँ देखिए ratio of time taken, time taken का बात कर रहे हैं। टाइम टेकन किसके ऊपर डिपेंड कर रहा था? देखो सारा कुछ इधर ही लिखवा दिया था, इसीलिए देखो सारे टाइप के क्वेश्चन, कोई ये नहीं बोल सकता कि सर ने कम क्वेश्चन कराए ज्यादा क्वेश्चन कराए। ये देखिएगा टाइम पीरियड का इधर है N cube upon Z square. Time period किस पे डिपेंड कर रहा है? N cube upon Z square. Time period का अगर मैं बोलूं टाइम पीरियड किस पे डिपेंड कर रहा है? N cube upon Z square. Sir ये इस पे, सर हाइड्रोजन एटम है और इधर क्या है? हाइड्रोजन ही है, तो हाइड्रोजन के लिए जेड की कोई वो लॉजिक नहीं बनता, जेड का कोई लॉजिक नहीं बनता, एक ही बंदा है, जेड का लॉजिक लेने का कोई फायदा नहीं। टाइम पीरियड किसका सर? टाइम पीरियड किसका लेंगे? सेकंड का अपॉन टाइम पीरियड थर्ड का लेंगे, तो टाइम पीरियड जेड के square directly proportional to N cube, मतलब टू का क्यूब डिवाइड बाई थ्री का क्यूब, ये कितना हो गया? एट अपॉन ट्वेंटी सेवन हो गया। सर देख लो विद इन सेकेंड आंसर आएगा, अगर आप सही से एग्जीक्यूट कर पाए विद इन सेकेंड आंसर आएगा। Time period N cube upon Z square. अब बार बार लिखो भाई, अभी टाइम है, लिखने का टाइम है, लिखो। एनर्जी ऑफ ऑर्बिट क्या होता है? जैसे जैसे हम अवे फ्रॉम द न्यूक्लियस जाते हैं, अवे फ्रॉम द न्यूक्लियस जाते हैं, एनर्जी ऑफ ऑर्बिट क्या होता है? इंक्रीज करता है। एनर्जी ऑफ ऑर्बिट क्या होता है? इंक्रीज करता है। सर फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट का मीनिंग समझिएगा। फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट का मतलब क्या हो गया सर? ग्राउंड स्टेट का मतलब होता है, ग्राउंड स्टेट अगर वर्ड यूज करेगा तो इसका मतलब होगा n is equals to one. Ground state n is equals to one. First excited state का मतलब क्या हो गया? N is equals to two. और n is equals to two में हाइड्रोजन एटम का energy of second orbit of hydrogen atom कैसे निकालेंगे sir? Minus thirteen point six Z square by N square, Z का स्क्वायर, जेड कितना है? वन का स्क्वायर, टू का square, minus thirteen point six upon four minus three point four. और मेरे हिसाब से तो अब ये वैल्यू आपको याद हो जानी चाहिए, ये वैल्यू आपको याद हो जानी चाहिए। Ratio of energy of first excited state, excited state मतलब n is equals to 2 to ground state of, ground state of hydrogen atom. अच्छा, एनर्जी का रेशियो निकालना है। एनर्जी किस पे डिपेंड करती है sir? Energy Z square upon N square पे। एनर्जी का रेशियो निकालना है second orbit of helium plus divided by sir first orbit of, first orbit of hydrogen क्या होगा? Second orbit of helium plus divide by first orbit of hydrogen क्या होगा? तो कुछ नहीं, यहाँ देखिएगा सर जेड स्क्वायर, जेड का स्क्वायर, हीलियम का जेड का square, sir N square, Z का स्क्वायर, एन स्क्वायर, सर इसका जेड का स्क्वायर, एन स्क्वायर, क्या आ जाएगा? वन हो जाएगा। सर रेशियो क्या आ जाएगा? वन इज टू वन आ जाएगा। रेशियो क्या आ जाएगा? वन इज टू वन आ जाएगा पक्का। Magnitude of kinetic energy, kinetic energy कितना होता था? काइनेटिक एनर्जी कितना था? Half K Z E square upon R. Potential energy के साथ कितना रिलेशन था? पोटेंशियल एनर्जी क्या था? Minus Minus K Z E square upon R था, यही था। पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी एक दूसरे के मैग्नीट्यूड वाइज बात किया जाए तो मैग्नीट्यूड ऑफ काइनेटिक एनर्जी क्या है sir? Half times potential energy है क्या? Half of the potential energy है। अगर साइन को हटा दिया जाए तो इसका वन बाई टू किया गया है, बस देख लो। इसके क्वेश्चंस ऐसे ही मिलेंगे, इसके क्वेश्चन बोर्स मॉडल के क्वेश्चन ऐसे ही मिलते जाएँगे। Energy of third orbit of Bohr's atom, Bohr's atom मतलब हाइड्रोजन का एटम, बोर्स एटम मतलब हाइड्रोजन का एटम, हाइड्रोजन का atom, third orbit of Bohr's atom, hydrogen का एटम। सर थर्ड ऑर्बिट का एटम निकालने जाएँगे क्या हो जाएगा? Minus thirteen point six Z का स्क्वायर अपॉन एन का square minus thirteen point six upon nine कितना हो जाएगा? Minus one point five one, कितना हो जाएगा? Minus one point five one electron volt. पक्का ये देख लीजिएगा, हर एक ऑर्बिट के हाइड्रोजन एटम के लिए ये ऑर्बिट निकाला गया है, हाइड्रोजन एटम के लिए ये बताया गया है, फर्स्ट ऑर्बिट का इतना, सेकंड ऑर्बिट का इतना, थर्ड ऑर्बिट का इतना, यही चीज जो बताई गई। सर जैसे जैसे देख रहे हैं, पहला अगर कोई पूछे हाइड्रोजन के फर्स्ट इलेक्ट्रॉन को एक्साइटेड स्टेट में लेके जाना है, सबसे पहले स्टेप में सबसे ज्यादा एनर्जी लगेगी। याद रखिएगा, कोई बोले ना कि सर ये एनर्जी दे दूँगा, ये एनर्जी से फर्स्ट से सेकंड पे नहीं जाएगा। सबसे मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी जो रिक्वायर्ड होगी ना हाइड्रोजन के एटम को पहले ऑर्बिट से सेकंड ऑर्बिट पे जाने के लिए, वो कम से कम इतनी चाहिए, क्योंकि इससे कम एनर्जी देंगे तो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में नहीं जाएगा, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में नहीं जाएगा, ठीक है ना। तो E one E to में अपने देख लो, जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएँगे एनर्जी गैप क्या हो रहा है, जैसे जैसे देखो यहां देखो, जैसे जैसे एन बढ़ रहा है, ऑर्बिट बढ़ रहा है, एनर्जी क्या हो रही है सर, एनर्जी भी इंक्रीज कर रही है, एन इंक्रीज कर रहा है, एनर्जी भी क्या हो रही है, एनर्जी भी इंक्रीज कर रही है, लेकिन जो डेल्टा ई का गैप है वो क्या हो रहा है, डेल्टा ई क्या हो रहा है, डिक्रीज कर रहा है, डेल्टा ई क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। जैसे जैसे एन, ई एन और डेल्टा ई डिक्रीज कर रहा है, पक्का हो जाएगा सर, श्योर हो तो ये चीजें देख लीजिए पक्का। तो हाइड्रोजन एटम में ये सब आएगा, ओके। अब देखो इसी के ऊपर ना अब हमारे पास स्पेक्ट्रा आने वाला है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा। छोटा सा है, बस जान जाते हैं, फिर इसके ऊपर अगली क्लास में न्यूमेरिकल्स भी कर लेंगे, लेकिन हाँ थोड़ा सा जान जाते हैं। एक्चुअली होता क्या है, स्पेक्ट्रम क्या होता है तुम्हें पता है। स्पेक्ट्रम मतलब ये पूरी पूरी लाइट का रेंज। तो होता क्या है ना कि कोई इलेक्ट्रॉन, अगर मान लो तुमने अभी जस्ट पढ़ा कि सर नीचे की एनर्जी पे है, ऊपर जाएगा तो एनर्जी क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। एनर्जी दोगे कैसे तुम, एनर्जी दोगे कैसे भाई, लाइट से ही दोगे ना। तो मान लो, देखना ध्यान से, ये कोई लाइट है, यहां पे कोई सैंपल रखा हुआ है, एनसीईआरटी का पिक्चर, एनसीईआरटी का पिक्चर है, समझिएगा। यहां लाइट है, यहां पर कोई सैंपल रखा है, इसने क्या करा, एनर्जी एब्जॉर्ब कर लिया। एनर्जी जैसे ही एब्जॉर्ब करा, मैंने ना देखा क्या, इसका डिटेक्टर निकाल के देखा तो मैंने देखा यार ये पूरा का पूरा एनर्जी यहाँ पे ना एब्जॉर्ब कर लिया है। देखो जहां जहां ब्लैक आ रहा है सर, जहां जहां ब्लैक आ रहा है, ये सारी लाइंस क्या हैं, एनर्जी एब्जॉर्ब की गई हैं। ये एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा, इसको क्या बोलते हैं, एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा। मतलब आपने व्हाइट लाइट दी थी जिसमें सारे कलर्स थे, उसमें से कुछ कलर्स मिसिंग है, उसमें से कुछ कलर्स मिसिंग है। वो कलर्स क्या हुए, वो वो रेडिएशन कहाँ गई, वो रेडिएशन कहाँ गई सर, इस सैंपल को कहाँ, कहाँ लेके गई, उस सैंपल को कहाँ लेके गई, एक्साइटेड स्टेट में लेके चली गई। उस सैंपल को क्या किया, एक्साइट करने में चली गई। सर उस सैंपल को क्या किया गया, एक्साइट करने में चली गई। मतलब आपने कोई लाइट दिया तो एक सैंपल ने एब्जॉर्ब किया और वो एब्जॉर्ब करके ये डिटेक्टर में दिखा रहा है कि देखिए सर ये कलर एब्जॉर्ब हो गया, ये भी एब्जॉर्ब हो गया, ये भी एब्जॉर्ब हो गया। तो ये पूरा का पूरा जो सैंपल है ये क्या हो रहा है, एब्जॉर्बिंग सैंपल है, ये एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा है। लेकिन तुम्हें पता है एनर्जी हमेशा क्या रहेगी, कंजर्व। अगर जाते टाइम ये वाली एनर्जी, ये वाली रेडिएशन एब्जॉर्ब किया है तो आते टाइम क्या होगा, अगर उसी एक्साइटेड स्टेट, एक्साइटेड सैंपल को अगर मैं मौका दूँ कि एक काम कर, कोई बात नहीं एक्साइटेड है ना तो एक काम कर अब नीचे आ जा, एक्साइटेड स्टेट को अगर बोलूं कि तू नीचे आ जा, नॉर्मल स्टेज में आ जा, तो वो क्या करेगा, रेडिएशन देगा। और उससे जब रेडिएशन देखूँगा तो उससे जो रेडिएशन मिलेगी एग्जैक्ट इसके अपोजिट मिलेगी। देखिएगा जहां जहां लाइंस मिसिंग थी ना वहां वहां लाइंस हैं, जहां जहां ब्लैकनेस था, जहां जहां शैडो था वहां वहां लाइंस हैं। जो जो कलर उसने एमिट एब्जॉर्ब किया था, जो जो कलर उसने एब्जॉर्ब किया था वो सब कुछ देखो एमिट कर चुका है। एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा क्या है, जाते टाइम जो एब्जॉर्ब करते हो, आते टाइम एग्जैक्टली उसका नेगेटिव। मतलब अगर मान लो फोटोग्राफिक प्लेट्स देखी होंगी ना, फोटोग्राफ्स के जो बोलते हैं उसको नेगेटिव, नेगेटिव मतलब ब्लैक का व्हाइट, व्हाइट का ब्लैक, एक दूसरे के एकदम अपोजिट चल रहा है। देख लो सर यहाँ जो मिसिंग है वो यहाँ है, यहाँ जो है वो यहाँ मिसिंग है, जो यहाँ है वो यहाँ मिसिंग है, जो वहाँ है यहाँ मिसिंग है। एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा और एमिशन स्पेक्ट्रा दो आते हैं, ध्यान सुनिएगा, दो आते हैं, क्या क्या होते हैं ध्यान से देखिएगा। अगर कोई बंदा, अगर कोई बंदा एमिशन कर रहा है, अगर कोई बंदा एमिशन कर रहा है, the spectrum of radiation emitted by a substance that has absorbed energy is known as emission energy. जो भी बंदा एब्जॉर्ब करके बैठा है उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, एक्साइटेड एटम बोल देते हैं कि सर वो क्या है, एक्साइटेड एटम है। और उससे जो एनर्जी रिलीज होगी वही क्या कहलाएगा, वही क्या कहलाएगा, एमिशन स्पेक्ट्रा कहलाएगा। To produce an emission spectra energy is supplied to a sample by heating it या रेडिएटिंग it. इस तरह से हम लोग बात कर लेते हैं पक्का। तो ऐसे देख लो एमिशन और एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा। एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा क्या है, देखना एक वर्ड यूज किया गया है एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा के लिए, एक वर्ड यूज किया गया है। देखो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आया तो ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं। ये एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा क्या है, photographic negative of emission spectra. मतलब जो एमिशन स्पेक्ट्रा है उसका फोटोग्राफिक नेगेटिव बना दीजिए, जो वहाँ होगा वो यहाँ नहीं होगा, जो यहाँ होगा वो वहाँ नहीं होगा। Absorption spectra is nothing, emission spectra का फोटोग्राफिक नेगेटिव बोल दिया जाए, फोटोग्राफिक नेगेटिव बोल दिया जाए। सर इसको क्या करते हैं, वही सेम चीज। और ये सब कुछ किसमें पढ़ते हैं हम लोग, तो स्पेक्ट्रोस्कोपी। अब हमें एक एक डिटेल में नहीं पढ़ना है, एक एक डिटेल में नहीं पढ़ना है, हमें पता है कि ये सारे, सारे के सारे क्या हैं, डिसकंटिन्यूअस हैं। एमिशन हो चाहे एब्जॉर्प्शन हो, ये सारे के सारे डिसकंटिन्यूअस अपने पास स्पेक्ट्रा की तरह दिख रहे हैं, ठीक है। तो एमिशन और एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा हम लोग ऐसे रिलीज करते हैं, मतलब देखते हैं अपने को, ऐसे देखते हैं हम लोग, ठीक है।
अब यहाँ पर आता है हम लोगों के पास हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा। क्यों? क्योंकि आपको अभी एक चीज जस्ट पता चली कि जब भी सर लोअर से हायर एनर्जी पे जाएँगे एनर्जी एब्जॉर्ब होगी, और हायर से लोअर पे आएँगे, हायर से लोअर पे आएँगे तो एनर्जी क्या करेंगे, रिलीज करेंगे। यही पढ़ा सर, लोअर से हायर पे जाएँगे तो एनर्जी क्या करेंगे, एब्जॉर्ब करेंगे, आते टाइम एनर्जी क्या करेंगे, लूज करेंगे। अब ये चीज जो हमने पढ़ी थी ना, ये पहले हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा के ऊपर एक्सपेरिमेंट हो चुका है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर दिया गया है। ध्यान से देखिएगा, ये जो चीजें आपने अभी पढ़ी, जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे जाएँगे, क्या हटाओ हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा का पहले प्लीज मीनिंग समझिएगा कि हाइड्रोजन एटम की बात की जा रही है, हाइड्रोजन एटम है, इसका इलेक्ट्रॉन, ध्यान सुनना, इसका इलेक्ट्रॉन, अगर इसका इलेक्ट्रॉन ऊपर से नीचे आता है तो N2 से, अगर देखना N2 excited state से, N2 state से, N2 state से, अगर N2 orbit से, N2 orbit से कहाँ आ रहा है और N2 orbit से N1 orbit में आ रहा है, तो याद रखिएगा इससे ना क्या-क्या चीजें पॉसिबल होती हैं। N1 orbit में आ रहा है तो यहां पर दो तीन चीजें निकाली जाती हैं। एक sir total number of spectral lines, ऐसे तो कंटिन्यूअस नहीं होता, डिसकंटिन्यूअस ही होता है। Total number of spectral lines किस तरह निकालेंगे sir, total number of spectral lines, कितनी लाइंस पॉसिबल है, कितने ट्रांजिशन पॉसिबल हैं, N two minus N one, N two minus N one plus one divided by two, ये total number of spectral lines आता है कि अगर आप हायर ऑर्बिट से नीचे की तरफ आ रहे हैं, ये हायर ऑर्बिट से नीचे की तरफ आ रहे हैं, तो पहली चीज जो आपको पता होनी चाहिए वो ये है कि सर टोटल कितनी ट्रांजिशंस पॉसिबल है, टोटल कितनी, मतलब मान लो सिक्स से वन पे आ रहे हो, सिक्स से वन पे आ रहे हो, तो तुम कितने रास्तों से आ सकते हो, सिक्स से फाइव पे आ सकते हो, फाइव से फोर पे आ सकते हो, फोर से थ्री पे आ सकते हो, थ्री से टू पे आ सकते हो, टू से वन पे आ सकते हो, ऐसा भी तो कर सकते हो। सिक्स ऑर्बिट से सीधा जंप करके थ्री पे चले जाओ, फिर थ्री से वन पे आ जाओ, अलग अलग रास्ते हो सकते हैं। तो जो रास्ते हैं उन्हीं को हम बोल देते हैं total number of spectral lines. ये कैसे निकालते हैं, तो N two minus N one, ये हायर एनर्जी है, लोअर माइनस दिस कर लो। अगर यहां से यहां आ रहे हैं तो याद रखिएगा इनका जो वेवलेंथ होगा, जो एनर्जी रेडिएशन होगा, ये जो एनर्जी वेवलेंथ ऑफ, जब ऊपर से नीचे आएँगे, ऊपर से नीचे आएँगे तो वेवलेंथ ऑफ लाइट एमिटेड, ये जो वैल्यू निकलती है, ये जो वैल्यू कैसे निकलती है, ये वैल्यू देखेंगे आप कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए एक फॉर्मूला आता है, one by lambda is nothing R Z square one by N one का whole square minus one by N two का होल स्क्वायर। सर देख लीजिएगा, ये फॉर्मूला भी आपको पता होना चाहिए। दो फॉर्मूले मैंने बताए आपको। अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन करता है हायर एनर्जी लेवल से, हायर एनर्जी लेवल से, हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल पे, तो पहली बात हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल में तो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा में एक चीज याद रखिएगा, इसके दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाएँगे कि सर पहली सर कितने नंबर ऑफ लाइंस होंगे, कितने पॉसिबल ट्रांजिशंस हैं, और दूसरी कि वेवलेंथ ऑफ लाइट क्या एमिट हो रही है, कितना वेवलेंथ ऑफ लाइट एमिट हो रहा है। सर यहां कोई पूछ दे कि आर क्या है, तो R is known as Rydberg constant, R is known as Rydberg constant.
इसकी जो वैल्यू होती है, इसकी जो वैल्यू होती है 109677 सेंटीमीटर इनवर्स होती है। आप इसको न्यूमेरिकल में यूज करते हैं one by R is nothing 911.5 angstrom. आप इसको यूज करेंगे जब भी आपका न्यूमेरिकल आएगा, आप इसको यूज करेंगे। 109677 कभी यूज मत कीजिएगा, जिंदगी में कभी न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं होगा। इसको हम लोग क्या करेंगे, वन बाई आर को लेंगे, 911.5 ले लेंगे, 912 भी दिया हो तो आंसर टिक मार देना पक्का। तो सर मैंने क्या बोला, अगर आप ऊपर से नीचे आते हैं तो आप एमिशन करते हैं, आप एमिशन करेंगे, आप एनर्जी रिलीज करेंगे, और रिलीज जब करते हैं तो किसके फॉर्म में करते हैं, किसके फॉर्म में, रेडिएशन के फॉर्म में करते हैं। तो कौन सी वेवलेंथ निकलेगी, one by lambda R Z square, N one का स्क्वायर मतलब जो लोअर एनर्जी का स्क्वायर है माइनस हायर एनर्जी का स्क्वायर। टोटल कितनी लाइंस हो सकती हैं, तो ये हो सकती हैं। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा में आखिर ऐसा क्या होता है, तो सुनना, ये देखना है, ये पिक्चर हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा में क्या होता है, देखो ये फर्स्ट ऑर्बिट है, इसकी एनर्जी इतनी है, सेकंड की इतनी है, थर्ड की इतनी है, फोर्थ का फाइव सिक्स सेवन, ठीक है, इतनी है। अब देखिएगा भाई साहब क्या हो रहा है, सबसे बड़ा गैप कहाँ है यहां पर, सबसे उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद ऐसे चल रहा है। सर अगर आप कहीं से भी जंप करके फर्स्ट पे आ गए, ध्यान सुनिएगा, आप अगर कहीं से भी जंप करके फर्स्ट में आ गए, कहीं से भी जंप करके फर्स्ट में आ गए, तो आप कौन सी सीरीज कहलाएंगे, किस टाइप की सीरीज के लाइंस कहलाएंगे, लाइमन सीरीज। और ये कौन से रीजन का होता है, ये होता है यूवी रीजन का। इसकी जो लाइट आएगी वो सारी की सारी जो रेडिएशन की जो वेवलेंथ होगी या फ्रीक्वेंसी होगी वो कौन से रीजन की आएगी, यूवी रेडिएशन की। ध्यान से देखिएगा, आप कहीं से भी सेकंड पे जंप कर जाइए, कहीं से भी सेकंड पे जंप कर जाइए, आप कौन से सीरीज पे कहलाएंगे, बामर सीरीज। कहीं से भी जंप कर जाइए, आप क्या कहलाएंगे, सॉरी बामर सीरीज क्या होता है, विजिबल होता है। सर आप कहीं से भी थर्ड पे जंप कर जाइए, पाश्चन सीरीज कहलाएंगे। ये क्या होता है, इसके बाद जितने भी होंगे इंफ्रारेड होंगे। सर इसके बाद जाएंगे तो ब्रैकेट सीरीज, इसके बाद जाएंगे तो पीफंड सीरीज, इसके बाद जाएंगे तो हम्फ्री सीरीज। ठीक है, तो देख लो सर क्या है, आप हाइड्रोजन के केस में याद रखिएगा कि कहीं से भी जंप कर जाइए, आप यहां से इंफिनिटी से लेके आ जाइए। अगर आपको कोई बोले ना तो एक इंफिनिटी की भी लाइन बता देता हूं मैं। इंफिनिटी से यहां पर अगर इंफिनिटी भी दे दिया जाए ना, n is equals to infinity दे दिया जाए, तो यहां से भी अगर आप जंप करके आते हैं तो सर पहले पे आएंगे तो क्या होगा सर, लाइमन सीरीज होगा। फिर अपने पास सेवन से आएंगे, सिक्स से आएंगे, फोर से आएंगे, कहीं से भी आएंगे तो आपको दिख जाएगा कि भैया ये क्या है, लाइमन सीरीज। कहीं से भी वन पे आएंगे, कहीं से भी जंप करेंगे अल्ट्रावायलेट रीजन, बीच सेकंड पे आएंगे विजिबल, थर्ड पे आएंगे इंफ्रारेड, फोर्थ पे आएंगे ब्रैकेट, फिफ्थ पे आएंगे पीफंड और सिक्स पे आएंगे हम्फ्री हो जाएगा। पक्का हो जाएगा, श्योर हो। अच्छा थोड़ा टाइम ज़्यादा हो रहा है लेकिन भाई अब टॉपिक स्टार्ट हो गया तो ख़त्म कर लेते हैं, टॉपिक स्टार्ट हो गया तो ख़त्म कर लेते हैं। कोई भी सीरीज हो, ध्यान सुनिएगा, लाइमन सीरीज की बात कर रहे थे, मान लो ये सीरीज लिख देता हूं, ध्यान सुनना, ये सीरीज है।
सर पहला कौन सा? लाइमन सीरीज। लाइमन सीरीज का मतलब क्या हो गया सर? इसका लोअर ऑर्बिट फिक्स्ड है, क्या होगा लाइमन के लिए? वन। एन टू की वैल्यू क्या हो सकती है इसके लिए सर? वन के लिए क्या क्या हो सकती है? Two, three, four, dash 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 infinity. Lyman, फिर क्या आ गया? बामर। बामर के बारे में बात करेंगे तो बामर के लिए एन वन की वैल्यू क्या होगी? टू। ये क्या होगा? Three, four, five, dash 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 infinity. Sir similarly Lyman हो गया, बामर हो गया, पास्चन हो गया। मैं दोस्त दो तीन पे ही समझा देता हूँ, आप इसके ऊपर फोर, फाइव, सिक्स, कभी भी याद रखिएगा ऊपर से नीचे आएंगे, नीचे से ऊपर जाने को नहीं बोलेंगे। पास्चन, ब्रैकेट, पी फंड और हम्फ्री। ध्यान से सुनिएगा, ये देखिएगा फोर, ये फाइव, ये सिक्स। फोर वाले में कहां से आ सकता है? फाइव, सिक्स, सेवन, इन्फिनिटी से लेके इन्फिनिटी तक। सर फाइव वाले में कहां से आएगा? Six, seven, eight, dash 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 infinity. Sir six वाले कहां से आएंगे? Seven, eight, nine, dash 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 infinity. Sir N two की वैल्यू क्या करेगी? डिपेंड करेगी। एन टू की वैल्यू क्या होगी? डिपेंड करेगा। सर एन टू की वैल्यू डिपेंड करेगा कौन से सीरीज से आप पॉसिबल दिखा रहे हैं, किस सीरीज से आपकी पॉसिबिलिटी दिखा रहे हैं, उसी की बात करेंगे। एन टू की वैल्यू यहीं पर डिपेंड करेगी। अब चलिए एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, ये देखिएगा एन टू एन वन ये दिख गया। अब देखना कोई बोले लाइमन सीरीज की पहली लाइन बताओ, पहली line, first line, first transition क्या हो सकता है लाइमन सीरीज का? फर्स्ट ट्रांजिशन, सबसे पहला ट्रांजिशन, सबसे बेस्ट ट्रांजिशन, सबसे पहला ट्रांजिशन, सबसे पहला ट्रांजिशन किसको बोलेंगे? ये वाला। क्यों? क्योंकि तुम वन पे आना चाहते हो तो सबसे पहला ट्रांजिशन क्या हो सकता है? टू से वन पे आओ। तो सर याद रखिएगा, जैसे ही आपको मैंने बोला सर इसको मैं बोल रहा हूं फर्स्ट लाइन, या फिर इसी को बोलते हैं अल्फा लाइन, इसको ऐसे लिखता हूं, फर्स्ट बोलूं चाहे अल्फा लाइन बोल दूं, अल्फा लाइन बोल दूं, या फिर एक बात बताओ, चलो यह ध्यान से देखना, ये बताओ फर्स्ट लाइन के बारे में, फर्स्ट लाइन कहां से आएगा यहां पे? सर ये देखिएगा एनर्जी गैप यहां पर क्या होगा? मिनिमम। आप टू से अगर वन पे आते हैं तो इतना एनर्जी गैप, थ्री से वन पे आएंगे तो इतना एनर्जी गैप, फोर से वन पे आएंगे और एनर्जी गैप बढ़ता जाएगा, फाइव से वन पे आएंगे एनर्जी गैप बढ़ता जाएगा। सबसे बड़ा एनर्जी गैप कब होगा? जब इन्फिनिटी से कहां आ जाएंगे? वन पे। तो ध्यान सुनिएगा, जो पहला लाइन होता है, पहली लाइन होती है, उसी को हम लोग क्या बोल देंगे? फर्स्ट लाइन को ही हम लोग क्या बोल देंगे? मिनिमम एनर्जी का लाइन या फिर मिनिमम फ्रीक्वेंसी। और इसी को हम लोग बोलना चाहें तो मैक्सिमम क्या बोल सकते हैं? वेवलेंथ। सर याद रखिएगा, किसी का भी मिनिमम एनर्जी का लाइन खींचना हो, मिनिमम एनर्जी का लाइन खींचना हो, मैक्सिमम एनर्जी का लाइन खींचना हो, कोई भी ट्रांजिशन आप चेक करना चाहते हैं तो ध्यान से देखिएगा कैसे निकालेंगे। सर जस्ट बगल वाले से जंप करा दीजिए, इसके लिए मिनिमम लाइन कौन सी होगी? सर टू से वन। मैक्सिमम वेवलेंथ यही पे होगा क्योंकि सबसे कम एनर्जी गैप, सोचो ना इसके लिए सबसे कम एनर्जी गैप क्या है? यही पॉसिबल है। जैसे जैसे ऊपर से जंप करोगे फर्स्ट पे, एनर्जी गैप क्या होता जाएगा? बढ़ता चला जाएगा। देखो ना अल्फा लाइन ये होगा, इसी को क्या बोल दिया? मैक्सिमम। सर इसके लिए अल्फा लाइन क्या होगा? जस्ट बगल से थ्री से टू। इसके लिए अल्फा लाइन क्या होगा सर? पहला, सर फाइव से फोर। इसके लिए क्या होगा? सिक्स से फाइव। इसके लिए क्या होगा? सेवन से सिक्स, यही होगा।
सर ये सबसे मिनिमम एनर्जी की लाइन होगी और मैक्सिमम वेवलेंथ होगा, जहां एनर्जी मिनिमम वहां मैक्सिमम वेवलेंथ। ट्रांजिशन याद रखिएगा। Sir second line, second line या फिर इसी को हम लोग बोल दे बीटा लाइन, तो बीटा लाइन तो बहुत आसान सी है, बीटा लाइन तो बहुत आसान सी है, आप आराम से बता सकते हैं। मैं आपसे बात पूछना चाहता हूं last line, limiting line, last line या फिर इसी को लिमिटिंग लाइन या फिर इसी को लिमिटिंग लाइन या फिर इसी को बोलेंगे मैक्सिमम एनर्जी या मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी और इसको बोलेंगे मिनिमम वेवलेंथ। बताओगे किसी का भी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी निकालनी है, मैक्सिमम एनर्जी निकालना है, कोई भी सीरीज हो, चाहे लाइमन हो चाहे बामर हो, सबसे बड़ा गैप कहां होगा? इन्फिनिटी से उसमें। सबसे बड़ा गैप कहां होगा? इन्फिनिटी से इसमें। सबसे बड़ा गैप कहां होगा? इन्फिनिटी से थ्री में, इन्फिनिटी से फोर में, इन्फिनिटी से फाइव में। तो सबसे बड़ा गैप लास्ट लाइन कहां ड्रॉ होता है सर? किसी भी सीरीज में हो, इन्फिनिटी से कहां आ जाइए वन, इन्फिनिटी से कहां आ जाइए टू, इन्फिनिटी से कहां आ जाइए थ्री, इन्फिनिटी से कहां आ जाइए फोर, इन्फिनिटी से कहां आ जाइए फाइव, इन्फिनिटी से कहां आ जाइएगा सिक्स। बाकी सर थर्ड लाइन आप देख लीजिए। अब थर्ड लाइन क्या होगा, सेकंड लाइन क्या होगी सर? थ्री से वन। सर इसकी क्या होगी सर? फोर से टू। इसकी क्या होगी? फाइव से थ्री। इसकी क्या होगी? सिक्स से फोर। इसकी क्या होगी? सेवन से फाइव। सेकंड लाइन मतलब जस्ट एक ऊपर चले जाइए। सर थर्ड लाइन मतलब क्या हो गया? अल्फा बीटा गामा लाइन। अगर गामा लाइन तुमसे कोई पूछ दे गामा लाइन तो क्या हो गया? फोर से वन, एक और ऊपर चले जाइए। सर थर्ड लाइन आपकी देख लीजिए, सिक्स से थ्री, सेवन से फोर, सर एट से फाइव, ये नाइन से सिक्स हो गया। आप बस ये दो लोगों का नाम याद रखिएगा, दो लोगों का दिमाग में कॉन्सेप्ट याद रखिएगा। जो पहली लाइन होती है, जो पहली लाइन होती है उसको बोलते हैं हम लोग, जो पहली लाइन होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं कि सर पहली लाइन को बोलते हैं मिनिमम एनर्जी वाली लाइन या फिर मैक्सिमम वेवलेंथ वाली लाइन। जो लास्ट लाइन होती है उसको बोलते हैं मैक्सिमम एनर्जी और मिनिमम वेवलेंथ, मैक्सिमम एनर्जी और मिनिमम वेवलेंथ। पक्का? तो Lyman, Balmer, Paschen, Brackett, Pfund, Humphrey हो जाएगा सर, श्योर हो। ये सारे के सारे हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा के क्वेश्चंस हैं, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा के। इसमें एक और चीज आ जाती है, वो भी लिख लेना। अगर कोई पूछ दे spectral lines belonging to, belonging to particular series, किसी पार्टिकुलर सीरीज का स्पेक्ट्रल लाइंस पूछ दिया जाए, पार्टिकुलर सीरीज का कोई स्पेक्ट्रल लाइंस पूछ दे, बस लास्ट फॉर्मूला खत्म। तो इसको कैसे निकालते हैं? एन टू से N, N two minus N, और एन क्या है आ, उस सीरीज की, मतलब क्या बोल देते हैं उसको हम लोग, एन टू माइनस एन, और इसको हम लोग लिख देंगे कि भैया ये क्या हो, जैसे बामर सीरीज के लिए एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, बामर सीरीज के लिए एन की वैल्यू क्या हो जाएगी वन, लाइमन सीरीज के लिए वन, बामर के लिए टू, पास्चन के लिए थ्री, तो ये क्या हो जाएगा N two minus N, and this is will be limiting orbit of, limiting orbit of particular series, limiting orbit of particular series.
पार्टिकुलर सीरीज की। बस ये तीन न्यूमेरिकल्स तीन होंगे और बाकी ये कॉन्सेप्ट आपके पास। कॉन्सेप्ट के ऊपर बहुत छोटा सा, जैसे अब इसके क्वेश्चन ऐसे पूछ दिए जाएँगे, ऐसे देखोगे ना, ऐसे ये देख लो, जो बताया वही सब है, फिर से रिपीट कर रहा है, ये फिर से रिपीट हो रहा है। इसके क्वेश्चन देखोगे, ये पूछ रहा है सर अल्ट्रावायलेट राइट में कौन सा स्पेक्ट्रम आता है, अल्ट्रावायलेट लाइन में कौन सा आएगा, लाइमन आएगा। कोई भी फर्स्ट पे जंप करेगा लाइमन आ जाएगा, कोई भी फर्स्ट पे जंप करेगा लाइमन आ जाएगा। सर देख लीजिए, अब टॉपिक खत्म कर लीजिए। To which electronic transition between Bohr's orbit in hydrogen, the second line in Balmer series, second line in Balmer series. Balmer series का मतलब कहीं से भी जंप करेंगे टू पे, सर टू पे फर्स्ट लाइन कहां से आएगी, थर्ड से। सर सेकंड लाइन कहां से आएगी, सर फोर से टू पे आएगी क्या, फोर से टू पे आएगी क्या, सेकंड लाइन मतलब फोर से टू, ठीक है। Calculate wavelength of third line of Brackett series in hydrogen spectra. Brackett series का थर्ड लाइन, ब्रैकेट मतलब क्या हो गया सर, फोर पे आना है, Lyman Balmer Paschen Brackett, four पे आना है। फर्स्ट लाइन कहां से आएगा, फाइव से, सेकंड लाइन सिक्स से, थर्ड लाइन कहां से आएगा, सेवन से। मतलब आप चाहते हो मैं इसका वेवलेंथ निकालूं तो फॉर्मूला क्या बताया है, one by lambda R Z square. Sir ये क्या हो गया एन टू और ये क्या हो गया एन वन। सर ये फॉर्मूला यही था, ये फॉर्मूला यही था, R Z square one by N one का स्क्वायर फोर का square one by sir N two का square one by lambda is nothing R. Hydrogen है, जेड की value one, one by sixteen minus one by forty nine, इसको सॉल्व करेंगे लेमडा की वैल्यू आ जाएगी, ये कितना हो गया forty nine into sixteen upon forty nine minus sixteen, जो भी आएगा सॉल्व करके forty nine into sixteen divided by कितना हो गया थ्री और थ्री, थर्टी थ्री आर, यही होगा शायद। तो ये देख लो थर्टी थ्री आर, कौन सा आंसर दिख रहा है sir, seven eighty four upon thirty three R. Lambda की वैल्यू ऐसे आ जाएगी, निकाल दो भाई, लेमडा की वैल्यू ऐसे आ जाएगी, निकाल दो पक्का। कितने पॉसिबल लाइंस हैं in Brackett series, particular series में बोल रहा है, जब कहां से कहां जंप कर रहे हो, नाइन्थ एक्साइटेड स्टेट से, नाइन्थ एक्साइटेड स्टेट से एन की वैल्यू कितनी हो गई टेन, नाइन्थ एक्साइटेड स्टेट मतलब tenth orbit, first excited state मतलब second orbit, second excited state मतलब थर्ड ऑर्बिट, तो नाइन्थ एक्साइटेड स्टेट मतलब टेंथ ऑर्बिट से कहां पर, ग्राउंड स्टेट पे। मतलब आप टेन से वन पे आ रहे हो सर, टेन से अगर वन पे आ रहे हो, टेन से अगर वन पे आ रहे हो, अगर मैं पूछूं तुमसे total number of spectral lines, तो तुम total number of spectral lines कैसे निकालते थे, total number of spectral lines कैसे निकालते थे sir, N two minus N one, N two minus N one, N two minus N one plus one divide by two. Sir ये देखिएगा ten minus one, ten minus one plus one divide by two, that will be nine into ten upon two. Total number of lines कितनी पॉसिबल है 45, जो स्पेक्ट्रल लाइंस बनेंगी वो टोटल कितनी पॉसिबल है 45। लेकिन मेरा आंसर 45 नहीं होगा, क्यों? क्योंकि मेरे से ये टोटल नंबर नहीं पूछ रहा, वो पूछ रहा है ब्रैकेट सीरीज की लाइंस बताओ। तो ब्रैकेट सीरीज की लाइंस कितनी होंगी, spectral lines of Brackett series. Brackett series कहां पे फिनिश होता है सर, कहां से जंप करने का ब्रैकेट सीरीज होगा सर, आप कहां से जंप कर रहे हो टेन से। सर ब्रैकेट सीरीज की लिमिटिंग लाइन क्या है, देखो फॉर्मूला लिखवाया था अभी, अब जस्ट फॉर्मूला लिखवाया था, सब एक साथ लिखवा दिया था, ये देखिएगा। Special spectral lines belonging to particular series, N two minus N, N क्या है, एन क्या है सर, लिमिटिंग ऑर्बिट किसका, पार्टिकुलर सीरीज का, तो ब्रैकेट का पार्टिकुलर सीरीज का लिमिटिंग लाइन कौन सा है सर, टेन माइनस फोर। कितनी लाइंस होंगी, सिक्स। सिक्स लाइंस ऐसी हैं जो किसमें, किससे बिलोंग कर रही हैं, ब्रैकेट सीरीज से, पक्का। तो देख लो भैया, आज हमने बहुत सारा पोर्शन किया है, हम लोगों ने प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी कर दी है, प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी कर ली है। आज थोड़ा लेक्चर लंबा हो गया है, लेकिन भाई अब चैप्टर अपना कल फिनिश हो जाएगा। मैं चाहता था आप इसी वीक में चैप्टर फिनिश कर लो, ठीक है ना, प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी हो जाए। सेकंड वन हम लोग बात करेंगे तो हम लोगों ने यहाँ पर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कर लिया है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कर दिया है पूरा का पूरा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कर दिया है। थर्ड वन अगर मैं बात करूं तो उसके बाद हम लोगों ने स्टार्ट किया black body radiation, black body radiation और ब्लैक बॉडी रेडिएशन करने के बाद हम लोग आ गए थे बोर्स मॉडल पे। बोर्स मॉडल के सारे रिजल्ट करे, बोर्स मॉडल के सारे रिजल्ट करे, एनर्जी निकाली, रेडियस निकाला, एंड द लास्ट वन हमने जो करा वो है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रा ये देख लीजिएगा, ये पांच टॉपिक्स आज हमने किए हैं एटॉमिक, अ, स्ट्रक्चर के, और यही हमारे पास अब इसके ऊपर भरे पड़े होंगे डीवीपी में। आज डीवीपी भी थोड़ा बड़ा होगा, खासकर मैं बता रहा हूँ जिन लोगों को लगता हो डीवीपी में ज़्यादा क्वेश्चंस है, भैया हफ्ते में हम लोग चार ही दिन क्लास हो रही है, तो बाकी बचे हुए दिन आप डीवीपी के क्वेश्चंस, बचे हुए क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं, बचे हुए क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं, पक्का। चलो भाई थोड़ा ज़्यादा टाइम ले लिया, सॉरी उसके लिए, लेकिन हाँ सिलेबस हो जाएगा। अब अगली क्लास में पढ़ेंगे quantum numbers, de Broglie hyper, ये डिब्रॉगली हाइपोथेसिस, हाइजेनबर्ग, तो बहुत मजा आएगा। प्लीज आज हो सकता है, अच्छा कुछ लोग साथ है कि सर एक दिन में पूरा नहीं हो पाता, कोई बात नहीं, रिकॉर्डेड लेक्चर है बेटा, आप दो दिन में देख लो, बट देख लेना, कर लेना, क्योंकि यही सब चीजें आपको एग्जाम हॉल में आएंगी। गारंटी है, मैं इस बात की गारंटी लेता हूं, मैं बहुत सारे बैच में पढ़ाता हूं, आप यकीन में देख लो, कहीं भी जाके देख लो, इस बात का है कि कोई टॉपिक छूटेगा नहीं। हाँ उनके यहाँ थोड़े क्वेश्चन ज़्यादा हो सकते हैं क्योंकि उनके यहाँ टाइम बहुत था, आपके पास थोड़े क्वेश्चन कम हो सकते हैं, फिर भी मैं अपनी जितना होता है, जितनी वेराइटी पॉसिबल है मैं करा देता हूँ, ठीक है। फिर भी अगर कुछ रहता है तो उसके लिए सॉरी, लेकिन हाँ लगेंगे तो मेहनत करेंगे तो पक्का मिल जाएगा यार। अभी तो रिवीजन भी करना है, क्वेश्चंस करने हैं, सब कुछ आप ही को करना है, बस लग जाइए सर। ये चैप्टर भी अगली क्लास में एंड हो जाएगा और मैं उम्मीद करूंगा कि अगली क्लास में आप मेरे साथ ये चैप्टर एंड कर पाएं। ओके, चलो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक पढ़ाई करते रहो, एंजॉय करते रहो।